गुड इवनिंग, कैसे हो आप लोग? तो क्या चल रहा था सर जी? हमारा चल रहा था आ, एक तो हम 2018 के बाद जो क्वेश्चंस नए टाइप के हैं उन क्वेश्चंस के विषय में चर्चा कर रहे थे। उसमें से आ, हम लोगों ने डेरिवेटिव्स कर लिया था, इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट कर लिया था। बीच में कुछ दिनों का गैप हो गया था, कुछ इश्यू था। अब हम रेगुलर चलेंगे पक्का, और आज जो डिस्कशन होगा वो होगा फॉरेक्स। इसका मतलब यह है सर कि हम जो आज चर्चा हो रही है वो चर्चा ये हो रही है कि 2018 अटेम्प्ट के बाद जितने भी अटेम्प्ट हुए उसमें फॉरेक्स के नए क्वेश्चंस जो कि प्रैक्टिस मैनुअल में भी नहीं था, स्टडी मटेरियल में भी नहीं था, पास्ट ईयर्स में भी नहीं आए थे, वो नए क्वेश्चंस कितने आए हुए हैं। हालांकि कॉन्सेप्ट्स अगर मजबूत है तो वो क्वेश्चंस बन जाने चाहिए थे, पर ठीक है मैं यहाँ करवा दूँ वो क्वेश्चंस। आ, तो टोटल मिलाकर 11 क्वेश्चंस है जो आपको करवाना, 11 क्वेश्चंस। सर सारे के सारे नए थे क्या? क्वेश्चंस नए थे, लेकिन अगर आपका कॉन्सेप्ट से मजबूत है तो क्वेश्चंस, काफ़ी कुछ क्वेश्चंस आपसे आसानी से बन जाते, कोई दिक्कत नहीं। एक दोनों में थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ता। तो स्टार्ट करें। हाँ सर, पहला क्वेश्चन फॉरेक्स का लेते हैं और यह है क्वेश्चन नंबर वन। ये क्वेश्चन कहाँ डला हुआ है सर? तो ये क्वेश्चन डला हुआ है आरटीपी में। आरटीपी कब की है सर? आरटीपी है नवंबर 2020। कौन सा सिलेबस है? न्यू सिलेबस, ठीक, नवंबर 2020 न्यू सिलेबस का आरटीपी है, 2020 की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है सर। क्या था क्वेश्चन? क्वेश्चन है न्यू आरटीपी में, तो न्यू और ओल्ड का आरटीपी तो एक ही होता है, तो कोई मतलब नहीं है। जरा पढ़ते हैं क्या लिखा है। ये इस बार की आरटीपी में भी डला हुआ है ये क्वेश्चन, तो आपको अच्छे से करना है। बोल रहा है Citi Bank quotes Japanese yen per USD. अब इसका मतलब क्या है? क्या ये आईएसओ कोड है? हाँ, अगर आईएसओ कोड है तो sir yen one is equal to इतना डॉलर होना चाहिए, यस। पर क्या हमें यहाँ कॉमन सेंस लगाना पड़ेगा? हाँ, हम अच्छे से जानते हैं कि एक डॉलर में ज़्यादा येन आता है, तो रेट क्या दिया है ये हमें पता होना चाहिए, हमें समझ में आना चाहिए। It means एक बैंक है जिसका नाम है सिटी बैंक और उन्होंने रेट दे रखा है येन पर डॉलर।
और रेट है 105 और 106.50। मतलब रेट किसका दिया है सर जी? रेट दिया है डॉलर का, एक डॉलर बराबर इतना ही। किसकी बात हो रही है? सिटी बैंक, ठीक है। इसके अलावा और एक बैंक है हांगकांग बैंक, हांगकांग है यार, और इन्होंने भी रेट दे रखा। अब सोच के बताओ क्या लिखा है सर, डॉलर पर येन है, एक येन इज इक्वल टू कितना डॉलर, कितना लिखा है? Zero point double zero nine zero और इसके अलावा zero point double zero nine three, ठीक है जी। तो ये रेट से दिए है, दो बैंक है, दोनों ने रेट दे रखा है। सिटी बैंक ने अपना रेट दिया है, हांगकांग ने अपना रेट दिया है। रेट किसका दिया है? यहाँ डॉलर का रेट दिया है, यहाँ येन का रेट दिया। ठीक है, यहाँ तक हमको कोई समस्या नहीं है। पॉइंट नंबर वन में क्या मांग रहा, are these quotes identical, if not they then how they are different. क्या ये दोनों कोट्स दो जो दे रखे हैं, क्या ये एक समान है? अगर एक समान नहीं है तो क्या अंतर है भाई, एक समान कैसे है? एक डॉलर का रेट है और एक में येन का रेट है। आपके जो, अ, सजेस्टेड आंसर है, उन्होंने इसमें आरटीपी का जो आंसर दे रखा, उन्होंने, अ, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कोट में बताया इसको। अगर मैं इससे बोले कि क्या ये दोनों कोट समान है, तो मैं कहूँगा नहीं, कैसे दोनों कोट से समान है, ये रेट ऑफ डॉलर है और ये रेट ऑफ येन है। पर उन्होंने ऐसा नहीं बताया, उन्होंने कहा कि एक, अ, डायरेक्ट कोट है इसके लिए, दूसरा भी डायरेक्ट कोट है। अब डायरेक्ट कोट इनडायरेक्ट कोट समझना पड़ेगा। अब डायरेक्ट कोट इनडायरेक्ट कोट क्या होता था, अगर लिखा है रुपीस पर डॉलर और लिखा है रुपीस सेवेंटी, बताओ हमारे लिए ये डायरेक्ट, हम इंडिया वाले, इंडिया के लिए डायरेक्ट कोट है। डायरेक्ट, डायरेक्ट कोट का मतलब क्या पर समझते थे सर? डायरेक्ट कोट का मतलब होता था, डायरेक्ट कोट किसके लिए? रुपया के लिए डायरेक्ट कोट है कि एक dollar one unit of foreign currency, direct quote का मतलब one unit of dollar is equal to how many units of Indian currency, this is direct quote. अगर मैं कहूँ ये क्या है, ये डायरेक्ट कोट है। किसका डायरेक्ट कोट है, डॉलर का कि रुपीस का? रुपीस का। हम लोगों के लिए डायरेक्ट कोट है ना यार ये। दिस इज, सर ये सेवेंटी कहाँ से आया बेटे, वो ऐसे लिखा एग्जाम्पल के लिए। ये क्या है, डायरेक्ट कोट। किसके लिए डायरेक्ट कोट है? For rupees.
मतलब सर ये हुआ दूसरी करेंसी का जो रेट दे रखा, दूसरी करेंसी का डॉलर का रेट दिया, मतलब ये डायरेक्ट कोट है रुपीस का। हाँ अब बोलो, बताओ बेटे, सिटी बैंक ने जो प्रोवाइड किया है ये रेट किसका है? सर रेट तो डॉलर का है, पर डायरेक्ट कोट किसका है? येन का। अच्छा sir, this is direct quote तो है, पर किसका है? फॉर येन। बात समझ में आ रही है? ये डायरेक्ट कोट किसका था? रुपीस का। ये डायरेक्ट कोट किसका है? येन का। ये डायरेक्ट कोट किसका है? डॉलर्स का। अच्छा ये भी क्या है? ये भी डायरेक्ट कोट है, पर ये किसका है? फॉर डॉलर। ठीक है, यहाँ से ये, ये सर ये क्यों पिक्चर में लेकर आया? क्योंकि यहाँ रुपया नहीं दिया, आपको समझ में नहीं आता, इसी वजह से। मतलब सर यहाँ येन में दे रखा है ये पूरा की पूरा, मतलब डायरेक्ट कोट येन का। ये सर ये मान लो ये डॉलर में दे रखा तो डायरेक्ट कोट किसका? डॉलर का। आंसर में क्या लिखा हुआ जरा देखते हैं। वो बोल रहा है, यहाँ लिखा क्या आंसर में एक बार पढ़ते हैं। सिटी बैंक ने कोट किया है डायरेक्ट कोट किसका है? येन का। और हांगकांग बैंक ने जो कोट दे रहा है वो भी डायरेक्ट कोट है, पर किसका है? डॉलर का। यहाँ तो कोई समस्या है क्या? नहीं। तो पहला पॉइंट में यही पूछा गया था कि बताइए क्या ये दोनों एक जैसा है? नहीं है। ये डायरेक्ट कोट है किसका? सिटी बैंक ने जो कोट दिया डायरेक्ट कोट किसका है? किसका है? ये इनका। हांगकांग बैंक ने जो डायरेक्ट कोट दे रखा वो किसका है? सर डॉलर का। That's it, बात खत्म। ठीक है, पॉइंट नंबर, क्या कोई आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी है? ये इंपॉर्टेंट है। क्या कोई आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी है? कैसे बताए कि आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी है? अगर डॉलर डॉलर का रेट दे देता, ये भी डॉलर का होता, ये भी डॉलर का होता, तो हम बता देते। या यहाँ भी रेट येन का होता, यहाँ भी येन का होता, तो भी बता देते। समस्या है एक बैंक में डॉलर का रेट दे रखा है, एक बैंक में येन का रेट दे रखा है, यहाँ थोड़ा सा मुश्किल होगा आर्बिट्रेज पॉसिबल। It means दोनों, जब भी आर्बिट्रेज की बात आती है ना साहब, तो एक बात समझना, बेस करेंसी सेम होना चाहिए, तो हमें आसानी होती है आर्बिट्रेज, या ट्रायल एंड एरर करना पड़ेगा। हम बेस करेंसी को सेम करने की कोशिश करते हैं। देखो मेरे, मेरी तरफ ध्यान से मैं कैसे करूँगा सर, कैसे करोगे बताओ, सुनना ध्यान से बेटे, ध्यान से सुनना। ये रेट किसका है? डॉलर का। अब ध्यान से समझना मैं क्या समझाने की, ये रेट किसका है? डॉलर का। कौन सी बैंक है? City bank. तो क्या यहाँ भी मैं डॉलर का रेट बना दूँ? हाँ, डॉलर का रेट तो हम बना सकते हैं। तो मैं इस रेट से येन पर, इस रेट को मैं डॉलर का रेट बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि रेट किसका है? डॉलर का। तो यहाँ भी मैं रेट किसका बनाने की कोशिश कर रहा हूँ? डॉलर का, ताकि मैं आर्बिट्रेज पहचान लूँ। और डॉलर का रेट बनाना हम भी जानते हो वन से डिवाइड करना होता है। लेकिन एक बात है, आपको मैंने पढ़ाया अच्छे से, जब भी वन से डिवाइड करोगे तो डॉलर का रेट बन जाएगा, लेकिन बिडास्क दिया है तो हमें इस रेट को वन से डिवाइड करेंगे तो वो यहाँ आ जाएगा, इसको वन से डिवाइड करेंगे अपोजिट हो जाता है। ये मैंने चर्चा कर चुका हूँ आपके साथ। It means मैं क्या करूँ, पहले इसको डिवाइड करूँगा, one divided by point double zero nine three, तो सर ये आ गया वन पॉइंट नहीं one zero seven point five three ले लेता हूँ, और इसको डिवाइड करूँ one divided by point double zero nine zero, तो ये आ गया one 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 point one one, ठीक। हाँ, ये भी रेट किसका है, डॉलर का। ये भी रेट किसका है, डॉलर्स का। ये रेट कहाँ का है, सिटी बैंक। ये रेट कहाँ का है, हांगकांग बैंक। अब ढूंढ के बताओ कि अगर हमें डॉलर कहाँ जहाँ सस्ते में मिलेगा वहाँ से खरीदेंगे, जहाँ महँगा बिकेगा वहाँ बेच देंगे। सिंपल सी बात है, डॉलर डॉलर खरीदने और बेचने की बात करेंगे। तो सोचो सर, बस फोकस किस पर करना है, फोकस बेटे इस पे करना है, फोकस आपको इस पे करना, इसके अलावा और कहीं नहीं जाओगे, बाकी रेट्स हमारे काम के नहीं है, ठीक। पहला सर हम डॉलर खरीद लेते हैं, मान लो हमारे पास येन है, मान लो येन है, डॉलर खरीद लेते हैं यहाँ एक सौ छः रुपये पचास पैसे के हिसाब से और बेच दें, हाँ हो गया आर्बिट्रेज। दूसरा अल्टरनेटिव है डॉलर खरीदेंगे वन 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 के हिसाब से और बेचेंगे एक सौ पाँच के हिसाब से, मतलब ही नहीं बनता। सस्ते में खरीदना है डॉलर, it means dollar कहाँ से खरीदा जाएगा, दिख रहा है आपको डॉलर कहाँ से खरीदा जाएगा, डॉलर खरीदा जाएगा यहाँ, और डॉलर बेचा कहाँ जाएगा, ये बोल दूँ या ये बोल दूँ, बात एक ही है, बात समझ रहे हैं। मैं ये तो अपने मदद के लिए मैंने किया, लेकिन मेन तो यही कोट है, मैंने इसको यहाँ कर दिया, ठीक है, अपनी हेल्प के लिए, आर्बिट्रेज पहचानने के लिए कि मैं खरीदूँगा सस्ते में, डॉलर बेचूँगा महँगे में, खरीदूँगा सस्ते में, चाहे ये ले लूँ चाहे ये ले लूँ, फर्क क्या पड़ता है, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में, डॉलर खरीदना है, डॉलर बेचना है। क्या आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी है? हाँ आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी है। पॉइंट नंबर टू तो वैसे ही बनेगा, ज्यादा कुछ लिखना नहीं। पॉइंट नंबर थ्री से समझते क्या बोल रहा है। अब आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी तो यहाँ मुझे करके बतानी पड़ेगी। If there is an arbitrage opportunity, ठीक है, है वो तो हमको पता है, then show how would you make profit from the given quotation in both cases if you are having, अगर आपके पास है जापानीज येन वन लाख या आपके पास है डॉलर वन थाउजेंड, हमारे पास है येन वन लाख, डॉलर खरीदना, हमने रेट किसका निकाला है, डॉलर का, डॉलर खरीदना है, डॉलर बेचना है, डॉलर खरीदेंगे एक सौ छः रुपया पचास पैसे, रुपया बोल रहा हूँ येन, और बेचेंगे वन ज़ीरो सेवन या फिर ये रेट ले लीजिए, ठीक। आपके पास कौन सी करेंसी, येन। मैं येन क्यों पकड़ रहा हूँ डॉलर, क्योंकि मैंने किसका रेट निकाला, डॉलर का। पहले डॉलर के रेट से आर्बिट्रेज करने की कोशिश करेंगे। तो सर हम क्या करेंगे, हम साहब हम यहाँ से येन सॉरी डॉलर खरीदेंगे तो एक लाख येन है, डॉलर का रेट डिवाइड होगा, तो सर आर्बिट्रेज करके देखिए कि यस कहाँ है जगह मेरे पास, यहाँ कर लूँ, आप समझ जाओगे, मुझे ऐसी जगह नहीं है तो आप समझ जाओगे। सर आपके पास है एक लाख येन, डॉलर खरीदोगे one zero six point five zero, तो ये आ गया है डॉलर। डॉलर आने के बाद इससे क्या कर दोगे, मल्टीप्लाई, या इससे कर दो डिवाइड, एक ही बात है। इट मीन्स मैं सीधा भी कर सकता हूँ into one zero seven point five three, that it. तो एक lakh divided by one zero six point five zero into one zero seven point five three, answer आ गया one double zero yen, one double zero nine six seven, point कुछ दिया है। खैर, तो भाई मैंने कितना येन लगाया था, मैंने लगाया था येन वन लाख और आया कितना दिख रहा है आपको, तो सर गेन कितना, तो गेन हो गया येन नाइन सिक्सटी सेवन पॉइंट कुछ कुछ कर सकते हो आप, करना हो तो ठीक। अगर आपके पास क्या है, अगर आपके पास कौन सी करेंसी है, येन है, इन्होंने भी ऐसे ही कर रखा होगा। येन वाला कहाँ ये, अब ध्यान से समझना बेटा, येन वाला पहले डॉलर वाला भी करवाऊंगा। मान लो हमारे पास कौन सी करेंसी है, येन, तो हमारे पास अगर येन है तो सबसे पहले उसको हम डॉलर में कन्वर्ट करेंगे और एक सौ छः रुपये तो इतना डॉलर मिल जाएगा, और जो डॉलर मिलेगा हम उसको एक सौ सात पॉइंट फाइव थ्री के हिसाब से भेज देंगे तो इतना येन आ जाएगा। हमने येन लगाया था वन लाख, आया इतना, तो ये हमारा आर्बिट्रेज गेन है nine sixty seven point four four. अगर हमारे पास कौन सी करेंसी है सर जी, अगर हमारे पास डॉलर है, जब की बात कर रहा हूँ, सॉरी येन है, बात समझ में आई। मैंने क्या काम किया मैं फिर से समझा दे रहा हूँ, क्योंकि ये दोनों कोट दिए हैं, एक में डॉलर का रेट है एक में येन का रेट है, तो बात बन नहीं रही थी, तो मैंने इस रेट को कन्वर्ट करके, क्योंकि ये डॉलर का है तो इसको भी डॉलर का बना दिया। जैसे ही डॉलर का बनाया तो मेरी लॉटरी लग गई, मुझे आर्बिट्रेज नज़र आने लगा कि मैं डॉलर खरीदूंगा एक सौ छः के हिसाब से, मैं बेच दूंगा एक सौ सात के हिसाब से, मेरा आर्बिट्रेज है। अगर मेरे पास येन है तो मैं डॉलर खरीदूंगा, डॉलर बेचूंगा। लेकिन अब दूसरी पॉसिबिलिटी, अगर आपके पास डॉलर है तो क्या करेंगे? हाँ तो अब सुनो, अब मैं इसको रफ कर देता हूँ, ठीक है सर, रफ कर दिया। अब सुनना ध्यान से बेटे, ध्यान से मेरी बात को। अब मेरे पास यहाँ किसका रेट है, येन का, यहाँ भी किसका रेट बनाने की कोशिश करूँगा, डॉलर पर येन, येन का। सिटी बैंक, सिटी बैंक जो है उसमें भी मैं है तो डॉलर का रेट, पर यहाँ येन का रेट है तो यहाँ भी येन का, क्योंकि मेरे पास डॉलर होगा मैं येन खरीदूंगा येन बेचूंगा, समझना। यहाँ येन का रेट है तो मैं यहाँ भी येन का रेट बनाने की कोशिश करूँगा। और कैसे करते हैं कोशिश, वन से डिवाइड करना, लेकिन वन से इसको डिवाइड करोगे तो बिड रेट बनेगा, वन से इसको डिवाइड करोगे तो आस्क रेट बनेगा। एक बार चेक करें, yes, one divided by one zero six point five zero, तो सर ये आ गया zero point zero zero nine three, nine four ले लूँ, और one divided by one zero five, zero point zero zero nine five, ठीक। अब हमको येन खरीदना है और येन ही बेचना है। जल्दी जल्दी से बताओ येन कहाँ से खरीदोगे, येन कहाँ बेचोगे। ये सिटी बैंक का, ये हांगकांग। सर अगर हम यहाँ से येन खरीदते हैं और यहाँ बेचते हैं तो आर्बिट्रेज है सर, और यहाँ से येन खरीद के यहाँ बेचेंगे तो लॉस हो जाएगा भाई। It means येन हम यहाँ से खरीदेंगे और यहाँ बेच देंगे, और हमारे पास करेंसी कौन सी, हमारे पास करेंसी है डॉलर। चाहे आप ये ले लीजिए रेट या तो ये ले लीजिए, फर्क नहीं पड़ने वाला। It means arbitrage दूसरी तरह से कैसे निकल सकता है अगर आपके पास डॉलर है तो। तो सर हम हांगकांग बैंक से येन खरीदेंगे और सिटी बैंक में येन बेच देंगे। तो देख लेते हैं, आपके पास है डॉलर थाउजेंड, रेट येन का दिया तो divide point double zero nine three, जो भी आएगा वो किस में आएगा, वो ये ना जाएगा। और फिर इससे क्या कर सकते हो, मल्टीप्लाई, या फिर इसी से कर सकते हो डिवाइड, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। मैं ऐसे ही कर लेता direct direct zero point zero zero nine four, तो वन थाउजेंड डॉलर था divided by point double zero nine three into point double zero nine four, तो ये आ गया dollar one zero one zero point seven five. तो आर्बिट्रेज कितना आएगा, माइनस थाउजेंड कर लो, तो arbitrage ten point seven five, इसमें कितना आ रहा है आर्बिट्रेज, या नाइन पॉइंट सिक्स सेवन आ रहा है। वजह मालूम है क्या, उन्होंने ये वाला रेट ले रखा, it means इन्होंने क्या किया, thousand divided by point double zero nine three किया, ठीक है, जो भी ये ना आया उन्होंने इससे डिवाइड कर दिया, डिवाइडेड बाय एक सौ छः पॉइंट फाइव जीरो, तो आंसर ये आ गया नाइन पॉइंट सिक्स फोर। बात समझ में आ रही, उन्होंने ये वाला रेट ना लेकर ये वाला रेट लिया, डजेंट मैटर, ये तो राउंडेड ऑफ करने की वजह से हो गया, ठीक है। उन्होंने ये, मैंने कहा ना ये ले लीजिए या ये ले लीजिए रेट, ठीक। तो इस तरह का क्वेश्चन था। हम्म, क्वेश्चन अगर मेरी नज़रों से देखो तो कुछ था नहीं, आसान क्वेश्चन था। हाँ, यहाँ थोड़े आप कंफ्यूज हो जाते क्योंकि यहाँ रेट नहीं दिया था। अगर दोनों रेट डॉलर के दे देते तो आर्बिट्रेज पूछता तो मैं कोई चेंज वेंज नहीं करता। और यहाँ प्रॉब्लम है, यहाँ एक ही करेंसी देता तो भी बात समझ, भाई साहब यहाँ इन्होंने दो करेंसी दे रखा, उन्होंने कहा मान लो हमारे पास ये ना है या मान लो हमारे पास डॉलर है, तो भाई अब तो दोनों से आर्बिट्रेज करके बताना पड़ेगा, वही उन्होंने क्या रखा। प्रेजेंटेशन ऐसा, पहले वाले पॉइंट में तो कोई दिक्कत होना नहीं था।
दूसरे वाले पॉइंट में उन्होंने कहा कि हाँ जी आर्बिट्रेज है क्योंकि रेट अलग अलग है। और तीसरे वाले पॉइंट में पहले उन्होंने मान लो कि हमारे पास डॉलर है उससे आर्बिट्रेज निकाला है, फिर उन्होंने कहा मान लो हमारे पास येन है तो उससे आर्बिट्रेज निकाला है। ठीक है जी, क्वेश्चन आसान था। पहला वाला क्वेश्चन अगर आपने पहले कभी नहीं भी किया होता तो आपसे क्वेश्चन बन जाएगा, ऐसा कुछ था नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहा है क्वेश्चन नंबर टू। ये क्वेश्चन आसान था, उससे भी आसान है जो पिछला क्वेश्चन किया। आपको रेट्स दे रखे गिवन, ये दे रखा मतलब सर हमें दे रखा है येन पर डॉलर, बिल्कुल सही। और सर डॉलर पर पाउंड भी दे रखा, डॉलर पर पाउंड भी दे रखा, और सर डॉलर पर ऑस्ट्रेलियन डॉलर भी दे रखा। Calculate the cross rate for pound, pound का रेट इन येन टर्म, मतलब सर मांग क्या रहा है साहब, मांग रहा है येन पर फॉर पाउंड, पाउंड के लिए येन पर पाउंड। इसको एक बार अच्छे से लिख लूं कि रेट तो दिक्कत नहीं होगी ना यार। सबसे पहले है येन पर डॉलर, तो सर ये है one zero seven point three one. Sir दूसरा रेट है डॉलर पर पाउंड, कितना है वन पॉइंट टू सिक्स। और तीसरा है सर डॉलर पर ऑस्ट्रेलियन डॉलर, कितना है ज़ीरो पॉइंट सेवन जीरो। और अभी रेट कौन सा मांग रहा है, calculate the cross rate for pound in yen, मतलब येन पर पाउंड। मांग क्या रहा है सर, मांग रहा है येन पर पाउंड, येन पर डॉलर नहीं, येन पर पाउंड। येन ऊपर होना चाहिए, ऊपर है तो one zero seven point three one, pound नीचे होना चाहिए, नीचे है तो सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा वन पॉइंट। ये तो बड़ा आसान काम था भाई। One zero seven point three one into one point two six, तो सर ये आ गया one thirty five point two one. जिन्होंने क्रॉस रेट किया उनको बिल्कुल दिक्कत नहीं होनी चाहिए। दूसरा क्या मांग रहा है, calculate the cross rate for Australian dollar in yen term, मतलब येन पर ऑस्ट्रेलियन डॉलर, येन पर ऑस्ट्रेलियन, ऊपर येन होना चाहिए, येन पर डॉलर, डॉलर और ऑस्ट्रेलियन डॉलर, डॉलर हाँ है, ऊपर येन होना चाहिए, येन है तो one zero seven point three one, नीचे ऑस्ट्रेलियन डॉलर होना चाहिए है इंटू पॉइंट सेवन जीरो, तो one zero seven point three one into point seven, तो सर ये आ गया seventy five point one two ले लूँ, ठीक है, ठीक है sir. And the last लॉस पॉइंट नंबर टू भी हो गया। थ्री की बात कर रहे हैं, calculate the cross rate per pound in Australian dollar, मतलब ऑस्ट्रेलियन डॉलर पर पाउंड। ऊपर ऑस्ट्रेलियन डॉलर चाहिए, नहीं दिया तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा। ऑस्ट्रेलियन डॉलर, डॉलर तो डॉलर के डॉलर दिया है, ठीक है, डॉलर पर पाउंड, नीचे पाउंड होना चाहिए, नीचे पाउंड है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा वन पॉइंट टू सिक्स, तो one divided by point seven into one point two six, तो वन पॉइंट एट जीरो ले लेते हैं। क्रॉस रेट में तो मेरी ज़रूरत पड़नी नहीं चाहिए, इतना आसान काम है। तो ये आंसर है one thirty five point two one, सही है। दूसरा सेवेंटी फाइव पॉइंट वन टू, ये भी सही है, और तीसरा one point eight zero. तो पॉइंट नंबर वन टू थ्री cross rate है और बच्चा भी कर लेगा, क्रॉस रेट में ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर टू जो आरटीपी में डला हुआ है, ये भी नवंबर 2020 के न्यू सिलेबस की आरटीपी है, ठीक है। पॉइंट नंबर ए था क्रॉस रेट से रिलेटेड हो गया, पॉइंट नंबर बी अलग है पॉइंट नंबर ए से, तो सर उसे भी चर्चा कर ले कि एक बात। यस, पॉइंट नंबर बी में क्या लिखा जरा देखते हैं। लिखा the current spot rate, spot rate दिया है ये स्पॉट रेट डॉलर पर पाउंड 1.35, ठीक है, और फॉरवर्ड रेट भी दे रखा है डॉलर पर पाउंड 1.30, ठीक है। मतलब आपको क्या लग रहा, आपको लग रहा पाउंड गिरने वाला है, पाउंड गिरने वाला है, ठीक, पाउंड का रेट कम होने वाला, पाउंड डिक्रीज होने वाला है, डिक्लाइन होना है, डाउन साइड बैटिंग करना अगर पाउंड में करना है तो ये फॉरवर्ड रेट कम होने वाला है। According to your analysis of the exchange rate, you are quite confident that spot rate will be 1 point after 3 months. आपको ये लग रहा है कि नो डाउट कि पाउंड का रेट कम हो जाएगा फ्यूचर में, पर पाउंड का रेट तीन महीने बाद इतना डाउन नहीं होगा, सिर्फ कितना होगा बोले 1.32 हो जाएगा। साहब बैंक आपका एस्टिमेशन गलत है, आप कह रहे हो कि तीन महीने बाद पाउंड का रेट 1.30, जबकि मैं जानता हूं कि पाउंड का रेट 1.32 होगा। बैंक कहेगा ठीक है कर लो जो करना है, तो भाई कर रहे हैं क्या, मैं बैंक से कहूंगा बैंक ठीक है हम आपसे पाउंड खरीद लेंगे, चलो हो जाए कॉन्ट्रैक्ट, कब खरीदेंगे आज, नहीं कॉन्ट्रैक्ट कब होगा आज, खरीदेंगे कब तीन महीने बाद, और कितने में खरीदेंगे 1.30। हमको मालूम है कि तीन महीने बाद रेट ये हो जाएगा, हम सस्ते में खरीदेंगे महंगे में बेचेंगे, फायदा। This is arbitrage, arbitrage तो नहीं स्पेकुलेशन है ना, आर्बिट्रेज गलती से बोला था, क्योंकि ये तो मुझे आइडिया नहीं है ना, इसका, इसका आइडिया नहीं है, ये तो मुझे 1.30 में मिलेगा ही मिलेगा पाउंड, पर यहाँ मुझे ऐसा लग रहा है कि 1.3 कॉन्फिडेंस है, तो भाई हो कमा लो फिर तो।
सर क्वेश्चन तो पढ़ लो पहले। Suppose you want to speculate, मैंने कहा ना स्पेकुलेशन है, speculate in the forward market, then what course of action would you would be required and what is the expected dollar profit from the, देख रहा हम क्या करेंगे, हम खरीदेंगे फॉरवर्ड रेट पे, बेचेंगे इस रेट पे, हमको फ़ायदा है 0.02 इंटू कितना क्वांटिटी, अच्छा ये लास्ट में लिखा है one million, one million, one million ऐसे ही बनता है, तो दिख रहा है point, point zero two into दस लाख, तो सर कितने का फ़ायदा होगा, एक पाउंड पे इतना डॉलर तो कितने डॉलर का फ़ायदा हो जाएगा, दो लाख। आसान काम था। एस्टिमेटेड प्रॉफिट कहाँ गया भाई, ये डॉलर ट्वेंटी थाउजेंड का फ़ायदा हो जाएगा। बात समझ में बिल्कुल आसान था। अच्छा दिक्कत क्या हो सकती है, दिक्कत ये हो सकती है बच्चों को ये समझ में नहीं आएगा कि ये आंसर जो आ रहा है ये डॉलर में आ रहा है कि पाउंड में आ रहा है, ऐसा है ना। तो बेटे एक पाउंड पे इतना डॉलर, एक पाउंड पे इतने डॉलर का फ़ायदा, तो टेन लाख पाउंड पे वन मिलियन पाउंड पे कितने डॉलर का फ़ायदा। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं यार, डॉलर से मल्टीप्लाई हो रहा है पाउंड का, पाउंड से डॉलर का, तो आंसर किसमें, ऐसे नहीं कर हो सकता, ठीक है। तो भैया कंफर्म नहीं है, ये प्रॉफिट हो सकता है, इसलिए उन्होंने क्या बोला, एस्टिमेटेड प्रॉफिट बोला। पॉइंट नंबर टू क्या बोल रहा है, what would be your profit in dollar, बताओ इन डॉलर भी बोल दिया। On the position taken as per your speculation if the spot exchange rate 1.26 हो गया, वो कह रहा भाई साहब ऐसा है कि आप बर्बाद हो चुके हो, आपको उम्मीद थी कि 1.32 होगा लेकिन हो गया 1.26, आपको तो खरीदना ही पड़ेगा 1.30 में और दुखी दुख के साथ बेचना पड़ेगा 1.26 में। तो देखो देखो आपको सीधा सीधा लॉस दिख रहा है डॉलर फोर लाख अगर ऐसा हो गया तो। है क्या ऐसा कुछ दिया, डॉलर फोर्टी, फोर्टी थाउजेंड आ गया क्या, मेरा गलत ट्वेंटी थाउजेंड था क्या, आप जीरो का मैनेज कर लेना, ठीक है ठीक है सर। तो सर लॉस है क्या, यस लॉस हो जाएगा अगर आपका अनुमान गलत बैठा तो आप बर्बाद हो चुके होगे। ये, ये बीस हज़ार है ना, आप मैनेज कर लेना बेटे, और ये चालीस हज़ार, ठीक है। तो अगर अनुमान है तो आपको लॉस। अच्छा क्वेश्चन था, करके जाना। आ, सर क्वेश्चन में कुछ खास बात तो किसी भी पॉइंट में नहीं थी, वो तो हमसे बना। मैंने कहा कब कहा कि आपसे ये क्वेश्चन नहीं बनता, या मैंने ये नहीं कहा कि कॉन्सेप्ट्स नए हैं, बस मैंने ये कहा कि क्वेश्चन नया है, ठीक है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जी सर जी, तो क्वेश्चन नंबर थ्री, और क्वेश्चन नंबर थ्री अच्छा क्वेश्चन है बेटे, नया क्वेश्चन है, ठीक है सर। देखते हैं क्या खास बात है।
आ, कहाँ डला है? एमटीपी में और मई 2021 अटेम्प्ट के लिए डला हुआ था। क्वेश्चन सीरियसली अच्छा क्वेश्चन है, समझने वाला है और नया क्वेश्चन है, मतलब बिल्कुल ही ऐसा, हाँ, लेकिन थोड़ा सा जिसको करेंसी फ्यूचर पता है ना वो क्वेश्चन बना लेंगे 100%। लिखा first on first Feb 2020 X Y Z a laptop manufacturer imported a particular, import करने वाले हैं a particular type of memory chips from S K H. ठीक है, अभी तक तो बहुत सारी चीज़ समझ में नहीं आ रही। सेमीकंडक्टर ऑफ साउथ कोरिया, एक बात समझ में आई है कि जो है ना एक्स वाई जेड ये इंपोर्ट करने वाले हैं, इंपोर्ट कहाँ से इंपोर्ट करने वाले हैं? साउथ कोरिया से, कोई मेमोरी चिप है उसकी ज़रूरत है। ठीक है जी। The payment is due in 1 month, important है, एक महीने में पेमेंट करना है। From the date of invoice और अमाउंटिंग टू है 1190 millions South Korean won S K W बोल रहा। It means साहब सीधी सी बात है कि एक्स वाई जेड को साउथ कोरिया में पेबल है साउथ कोरियन वॉन 1190 मिलियंस। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। ठीक है, एक बात समझ में आ गई कि फॉरेन करेंसी पेबल है, मतलब ट्रांजैक्शन एक्सपोजर है, यस, और एक महीने बाद पेबल है। Following spot rates, first February, first Feb का स्पॉट रेट दे रखा है, दिस और दिस, मतलब साहब मुझे चाहिए किस किस के बीच का एस के डब्ल्यू और I N R Indian rupees, जबकि कोट्स दे रखा है, एक तो ये दे रखा है। सर ये है क्या एक्चुअल में? अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बोलूँ तो ये है रुपीस पर डॉलर, ठीक, उस हिसाब से ये हो गया एस के डब्ल्यू पर डॉलर, एस के डब्ल्यू। तो बात सर समझ में आ गई है कि हम लोगों को क्रॉस रेट के हेल्प से, क्रॉस रेट्स के हेल्प से रुपीस किसका रेट निकालना पड़ेगा, रुपीस पर एस के डब्ल्यू। डायरेक्ट कोट निकाल लेते हैं, हमको आसानी होती है। रुपीस पर एस, आप एस के डब्ल्यू पर रुपीस भी निकाल सकते हो, फर्क नहीं पड़ेगा, पर रुपीस पर एस के डब्ल्यू हमारे लिए डायरेक्ट कोट है तो हमको दिक्कत नहीं होगी इन दोनों। लेकिन ये कौन सा रेट है भाई? सर ये स्पॉट रेट है। ठीक है जी, हमें पेमेंट कब करना है? हमें पेमेंट करना है एक महीने बाद। Since hedging of foreign risk was part of company's strategy policy, ठीक है भाई, हेजिंग करना है वो हमारी पॉलिसी है, बहुत अच्छी बात है जी। And no contract for hedging in S K W was available at any inshore market. बात समझ में आ रही है? आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर ही नहीं सकते, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल ही नहीं। आप एस के डब्ल्यू को खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, उन्होंने कहा सीधी सीधी बात।
तो फिर हम कहाँ जा सकते हैं? बोले हम ऑफशोर मार्केट में जा सकते हैं। This is non deliverable forward market for hedging the same. Non deliver, deliver नहीं होगा, डिलीवर नहीं होगा, इसका मतलब क्या हो गया सर? अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते थे बैंक से तो उस पर्टिकुलर रेट में हमें वो करेंसी मिल जाती थी उस रेट पर जिस रेट पे हम बात कर चुके होते थे। यहाँ हमें डिलीवरी नहीं मिलेगी। ऐसा भी कोई मार्केट है? अच्छा, अगर वो मार्केट जो कर रहे थे वो मार्केट इनशोर मार्केट बोल रखा और या ऑनशोर मार्केट बोल सकते हो या ऑफशोर मार्केट, यहाँ आपको डिलीवरी नहीं मिलेगी। हाँ, आप बैटिंग कर सकते हो। बताओ, बैटिंग कर सकते हो सर, ये तो करेंसी फ्यूचर है। हाँ भाई, करेंसी फ्यूचर ही है, आपको डिलीवरी नहीं मिलेगी। आप बैटिंग कीजिए कि एस के डब्ल्यू के बढ़ जाएगा और बढ़ जाएगा तो जो जीतोगे बस वही है फ्यूचर, करेंसी फ्यूचर। अच्छा सर, मतलब हम करेंसी फ्यूचर में भी जा सकते हैं। यस, इसको बोल रहा है वो नॉन डिलीवरेबल फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, ठीक। तो बोले in NDF market dealer quote one month forward वो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट एस के डॉलर, इसको ठीक से लिखो, इसको लिखेंगे हम एस के डब्ल्यू पर डॉलर, रेट देखा 1190 और 1190.50 for notional amount of dollar one lakh to be settled at reference rate declared by Bank of Korea. मतलब एक एक कॉन्ट्रैक्ट एक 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 लाख डॉलर का होता होगा, हमें क्या मतलब, हमें तो इतना मिलियंस के लिए कॉन्ट्रैक्ट करना, सोचेंगे बाद में। After one month the dealer agree for S K W ग्यारह सौ पचासी हो गया as a rate for settlement and on the same date the spot rate in the above market, ये स्पॉट रेट दे रखा। Analyse the position of company under each of the following cases comparing with spot position on first Feb. अगर आप कुछ भी नहीं कर करते हो या फिर आप एनडीएफ कॉन्ट्रैक्ट को यूज करते हो, both rupees per S K W rate and final payment to be computed to be rounded off up to four decimal points तक काम करना है आपको। सर करना क्या है? कुछ करना नहीं, या तो आप एनडीएफ कॉन्ट्रैक्ट ले लीजिए या तो कुछ मत करो, चुपचाप बैठे रहो। और हमें कंपैरिजन करना है कि हमारे लिए क्या अच्छा है, कुछ ना करे या कुछ करे। अगर मैं कहूँ कि फिर अगर ऐसा सोचना है तो ये स्पॉट रेट मेरे काम का नहीं है, या तो मुझे तो आज खरीदना ही नहीं है एस के डब्ल्यू, मुझे कब खरीदना, एक महीने बाद, तो एक महीने बाद कंपैरिजन करूंगा, या तो मैं कुछ नहीं करता या तो मैं एनडीएफ कॉन्ट्रैक्ट करता हूँ। दोनों में जो भी आउटफ्लो कम होगा वो एक्सेप्टेबल है। ऐसा प्रेजेंटेशन मेरी होती तो मेरी ऐसी होती, हमें आज के रेट से मतलब ही नहीं है, हमें मतलब है एक महीने बाद, एक महीने बाद आउटफ्लो क्या होगा इस ऑप्शन में, इस ऑप्शन में दोनों में कंपैरिजन करेंगे, जिसमें आउटफ्लो कम होगा वो एक्सेप्ट। लेकिन यहाँ इंस्टीट्यूट ने क्या कर रखा, आई ने पहले उन्होंने ये इसके हिसाब से आज के हिसाब से कितना आउटफ्लो होगा वो निकाला है, फिर बोले कुछ नहीं करते तो कितना आउटफ्लो होगा, और उन दोनों को बोला कि देखो एक्स्ट्रा कितना जा रहा है। बात समझ में आ रही है? अच्छा सर, हाँ, अगर मेरे हिसाब से प्रेजेंटेशन सही नहीं है आईसीएआई का, पर मेरे हिसाब से दुनिया नहीं चलती, आपको वही करना पड़ेगा जो आईसीएआई करवा रहा। सर क्या करवाया है जरा समझाओगे? सबसे पहला काम है कि आप रुपीस पर एस के डब्ल्यू क्रॉस रेट निकालो। और क्रॉस रेट कैसे निकालेंगे जरा सोचना पड़ेगा बेटे, यहाँ क्रॉस रेट्स के लिए सोचना पड़ेगा कि हमें क्या चाहिए। हमें चाहिए एस के डब्ल्यू। तो पहले हमारे पास करेंसी कौन सी है? रुपीस। तो पहले हम डॉलर खरीदेंगे, बैंक डॉलर बेचेगा ये वाला रेट, और फिर क्या करेगा, बैंक डॉलर खरीद लेगा ये वाला रेट। तो पहले क्या करेंगे, हमें स्पॉट रेट निकालना पड़ेगा रुपीस पर एस के डब्ल्यू। तैयार है? यस। ऊपर रुपीस चाहिए, रुपीस ऊपर ही है, रुपीस, रुपीस पर, रुपीस ऊपर चाहिए, रुपीस ऊपर ही है, तो सीधा लिख लेते हैं 75.50 इंटू नीचे चाहिए एस के डब्ल्यू, जबकि नीचे है डॉलर, तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा, वन डिवाइडेड बाय ग्यारह सौ नब्बे। तो देख लेते हैं कितना आ रहा है, seventy five point five divided by one one nine zero, तो ये आ गया zero point zero six three, चार डिजिट में बोला ना, फोर। ये क्या आ गया सर? ये आ गया रुपीस पर एस के डब्ल्यू। ठीक, ठीक है सर। और हमें जो है 1190 मिलियन, तो कैश आउटफ्लो कितना है इंटू 1190 मिलियन, मल्टीप्लाई होगा एस के डब्ल्यू का ही रेट दिया, तो point zero six three four into ग्यारह सौ नब्बे, it means seventy five point four four six millions का पेमेंट होगा। अगर हम आज पेमेंट करते, पर हम आज तो पेमेंट ही नहीं कर रहे हैं। अच्छा सर, हम, हमें जो पेमेंट करना है वो तो करना है हमें एक महीने बाद। अगर हम कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते हैं तो एक महीने बाद ये रेट हो सकता है। और फिर मुझे क्या निकालना पड़ेगा, रुपीस पर एस के डब्ल्यू। और दिया क्या है, एक तो दिया है रुपीस पर डॉलर और एक क्या दिया है सर, एस के डब्ल्यू पर डॉलर। तो निकाले क्या रेट, यस, अब फिर से वही रेट लेने पड़ेंगे, एक ये वाला और एक ये वाला, तो फटाफट से काम करते हैं। Seventy five point seven five into one divided by one one eight eight, seventy five point seven five divided by one one eight eight, तो ये आ गया सर जी zero point zero six three seven six eight ले लूँ इंटू ग्यारह सौ नब्बे, point zero six three eight into ग्यारह सौ नब्बे, तो हमें पेमेंट करना पड़ेगा seventy five point nine two two millions. तो किस कितना extra, minus seventy five point four four six, तो हमें एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़ा point four seven six rupees में मिलियंस। इस, इस तरह से उन्होंने कहा कि अगर हम कुछ नहीं करते हैं तो हमें एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़ेगा पॉइंट फोर सेवन सिक्स। यही प्रेजेंटेशन है इनकी। ये निकाला seven fifty four point four six और हमारा भी सेवन फिफ्टी फोर हमने मिलियंस में ले रखा, उन्होंने लैक्स में ले रखा, ठीक है। अच्छा, बोला भी है कि जो कैलकुलेशन कीजिए वो लैक्स में कीजिए, तो ठीक है लैक्स में करना है तो भाई इसको फोर यहाँ लिख देते और यहाँ डॉट लगा देते, four seven fifty four point four four six. ऐसे यहाँ कितना जाएगा seven fifty nine point two two, इसको काट देता हूँ। तो अब देखते हैं लैक्स में बोला है, मैं मिलियंस में ही कर रहा था क्वेश्चन, देख लेते हैं एक्स्ट्रा कितना आ रहा है। Seven fifty four point four four six minus seven fifty nine point two two, तो four point four point seven seven six million extra, lakhs, millions नहीं लैक्स, वही किया होगा। यहाँ भी मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया सेवन फिफ्टी ने, तो फोर पॉइंट सेवन सिक्स मेरा सेवन सेवन आ गया होगा राउंडेड ऑफ की वजह से, डजेंट मैटर, ठीक है। कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया, यस। तो अगर मैं कहूँ पहले पॉइंट में, पहले पॉइंट में कोई समस्या ही नहीं थी कि अगर आप कुछ नहीं करते तो यहाँ का क्रॉस रेट निकाला, यहाँ का क्रॉस रेट निकाला, आंसर निकाल लिया, दैट्स इट. लेकिन बात ये नहीं, बात है दूसरा पॉइंट। अब दूसरा पॉइंट समझना अच्छे से, ये इंपॉर्टेंट है बेटे। हाँ जी, अब एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात रहेगी, वो बात रहेगी कि अगर आप एनडीएफ मार्केट में एंटर कर लेते हो तो एनडीएफ मार्केट मतलब, मतलब कुछ नहीं, करेंसी फ्यूचर टाइप का है, और कोट दे रखा है, और कोट दे रखा है एस के डब्ल्यू पर डॉलर, और कितना है वन वन नाइन ज़ीरो और one one nine zero point five, ठीक है।
अब सोचो कि हमें लॉन्ग पोजीशन लेना है कि short position in S K W. हमें पेबल है एस के डब्ल्यू, तो किस बात का डर? एस के डब्ल्यू के बढ़ जाने का डर, और जिस बात का डर उसी में बैटिंग। It means हमें क्या करना है, हमें लॉन्ग पोजीशन लेना है इन एस के डब्ल्यू। दूसरी भाषा में ये बोलूं कि आज हमें काम क्या करना है, टुडे हमें सेल करना है, लॉन्ग बाई करना है एस के डब्ल्यू। कितना? 1190 मिलियंस, इतने तो चाहिए, और बदले में कुछ तो देना पड़ेगा, एंड सेल करेंगे डॉलर। बात समझ में? हम बाई करेंगे S K W long position और सेल बदले में क्या करना, बदले में कुछ तो देना पड़ेगा, डॉलर सेल कर देंगे। तो उस हिसाब से आज हमारी जेब से डॉलर कितना जाएगा, आ, बैंक डॉलर खरीदेगा, खरीदेगा मतलब 1190। तो सर ये तो वन मिलियन, वन मिलियन मतलब हमारे जेब से डॉलर जाएगा 10 लाख जाएगा, ठीक। अब एक महीने बाद हम पोजीशन काटेंगे। पोजीशन कैसे, जो बाई किया था उसको क्या कर दो कि सेल, सेल करेंगे एस के डब्ल्यू। कितना एस के डब्ल्यू जितना हमने खरीदा था 1100 मिलियन, एंड बाई क्या कर देंगे डॉलर, कितना डॉलर आएगा, तो 1190 मिलियन डिवाइडेड बाय रेट कितना हो गया भाई ग्यारह सौ पचासी, one one eight five. Calculation करके देख लेते हैं, ग्यारह सौ नब्बे minus divided by eleven one eight five into ten lakhs, lakhs में हो रहा ना, मिलियंस को लैक्स में, तो ये भाई आ गए हमारे पास dollar one double zero four two one nine. तो हम जीत गए dollar four two one nine, इतना डॉलर हम जीत गए। मेरी बात समझना, ये थोड़ा सा मुश्किल पार्ट है इस क्वेश्चन में, बाकी कुछ भी नहीं। आज क्या करेंगे, सिंपल सी बात है यार, एस के डब्ल्यू हमको डर है कहीं एस के डब्ल्यू बढ़े ना, लॉन्ग पोजीशन मतलब बाई करेंगे आज एस के डब्ल्यू और सेल कर देंगे डॉलर, और उस पोजीशन को काटेंगे एक महीने बाद, उस सेल कर देंगे एस के डब्ल्यू और बाई कर लेंगे डॉलर। तो डॉलर जितना लगाया था उससे ज़्यादा गया, फोर टू वन नाइन डॉलर का फ़ायदा, फोर टू वन नाइन डॉलर का फ़ायदा। तो आप इसको लॉन्ग पोजीशन शॉर्ट पोजीशन लेकर भी कर सकते हैं, up side betting down side betting, उसमें भी दिक्कत नहीं। अब जो इतना डॉलर मुझे मिला उसको मैं बेच दूंगा, तो बेच दूंगा तो यहाँ रेट है, देखना पड़ेगा आपको रेट किसका दिया, रुपीस पर डॉलर, बैंक डॉलर खरीदेगा 75.50, तो उसको बेचने से मुझे रुपया मिलेगा ना यार, 4219 इंटू 75.50 और मुझे रुपया मिल जाएगा 318534, इतना रुपया मिल जाएगा। रुपया मैंने जेब में, इसके अलावा जो कर रहा था वो तो करूंगा, एस के डब्ल्यू खरीदूंगा 1190 मिलियंस, और उसके लिए तो वही वाला पैसा आ जाएगा जो हमने पहले कैलकुलेट किया था। अब पहले जो कैलकुलेट किया था ये वाला, इतना पैसा जाएगा और जो जीता है वो उसमें से मैं माइनस कर दूंगा। यहाँ देखो फाइनल पोजीशन क्या होगी, ये आपका डॉलर गया और ये डॉलर आया, तो इतना डॉलर 4219 डॉलर का फ़ायदा है, उसको बेचकर हम इतना कमा लेंगे इन लैक्स। पर हमको पेबल है, हमको तो खरीदना ही पड़ेगा ना एस के डब्ल्यू, और खरीदना इतना पैसा जा रहा है, तो टोटल, क्योंकि मैं एन डी एफ कॉन्ट्रैक्ट में जाता हूँ तो मेरा ये वाला जो फ्यूचर का प्रॉफिट है, करेंसी फ्यूचर या एन डी एफ मार्केट से जो प्रॉफिट है वो यहाँ से लेस हो जाएगा। तो उस हिसाब से देखा जाए तो यार हमारे लिए एन डी एफ मार्केट ज़्यादा अच्छा है, सिंपल सी बात है। तो वही उसने लिखा है कि लॉस जो है वो कम है, तो हमें एंटर कर लेना चाहिए एन डी एफ मार्केट में। क्वेश्चन में क्या खास बात है समझने वाली, समझने वाला ये वाला पार्ट है, बस ये वाला पार्ट। अगर ये वाला पार्ट समझ में आ जाता है तो इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं है, बाकी क्रॉस रेट है और क्रॉस रेट आपको आता है, ठीक है जी। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जी सर जी, ये नया क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4, ठीक है सर, देखिए क्या लिखा हुआ है। यस, लिखा X Y Z R T P का है और 2021 न्यू सिलेबस और ओल्ड सिलेबस का आर टी पी एक ही है। तो देखा जाए तो इस अटेम्प्ट की जो आर टी पी आई है उसमें दोनों ही आर टी पी, चाहे ओल्ड चाहे न्यू, उसमें ये क्वेश्चन डला हुआ है सर जी, तो अच्छे से करना पड़ेगा आपको। लिखा है एक्स वाई जेड लिमिटेड ने इंपोर्ट किया है गुड्स और पेमेंट करना है डॉलर्स में। एक्स वाई जेड इंडिया और ये है यूएस सप्लायर, इंपोर्ट किया है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है कि हमको क्या करना है, हमें पेमेंट करना है डॉलर एट मिलियंस, ठीक है। The payment term are as under 1% discount if full amount is paid immediately.
जो यूएस का सप्लायर है ये भाई साहब ये कहता है जी अभी के अभी पेमेंट कीजिए, एक परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो हमें फिर एट मिलियन डॉलर्स पेमेंट नहीं करना पड़ेगा, उससे कम करना पड़ेगा और उसको आज खरीदना पड़ेगा। स्पॉट रेट दिया है, इस रेट से आज खरीदना पड़ेगा। पहला तो ये ऑप्शन है, अभी पेमेंट करो, एक तो डिस्काउंट मिलेगा, हाँ, लेकिन आज जो पेमेंट, इसने ये नहीं बताया कि पेमेंट एक्चुअल में कितने माह बात करना, वो देखेंगे आगे पढ़ने से पता लगेगा। दूसरा ऑप्शन है कि साठ दिन का इंटरेस्ट फ्री क्रेडिट मिल रहा है। चलो भाई साहब, सर जी ये वाला जो भाई साहब है ना यूएस का, वो बोल रहा है कि अभी पेमेंट करोगे तो सुनो एक परसेंट डिस्काउंट देंगे। बोले अगर अभी पेमेंट नहीं कर पाओगे तो भी कोई समस्या नहीं है, बाद में करना, साठ दिन तक, सिक्सटी डेज तक करना, कोई दिक्कत नहीं, हम आपसे इंटरेस्ट चार्ज नहीं करेंगे। यहां तक बात लिखी। However, in case of a further delay up to 30 days, interest at the rate of 8% per annum will be charged for additional days after 60 days. जो यूएस सप्लायर है, दो बातें मुझे अभी तक समझ में आई। पहली बात कि साहब एक्स वाई जेड आज पेमेंट कीजिए, हम आपको डिस्काउंट देंगे। हो सकता है आप कहीं से भी अरेंज कीजिए, कोई दिक्कत नहीं हमें, आप अरेंज करके आज पेमेंट कर दो, डिस्काउंट मिल जाएगा सर। और अगर अरेंजमेंट नहीं हो रहा एक्स वाई जेड तो भी आप चिंता ना करें, आपको हम, हम आपसे इंटरेस्ट नहीं लेंगे। बताओ ये यूएस वाला कितना अच्छा है, हम आपसे इंटरेस्ट नहीं लेंगे। आप साठ दिन तक, अगर आपको पैसे की समस्या है, फंड नहीं है, तो साठ दिन तक आपको हम इंटरेस्ट नहीं लेंगे आपसे, आपको एट मिलियंस डॉलर का पेमेंट करना पड़ेगा। हाँ, डिस्काउंट नहीं देंगे हम। <coughs> दूसरा, अगर आपको और क्रेडिट चाहिए, साठ दिन के बाद भी आपको और और टाइम चाहिए तो नो दिक्कत, हम आपको टाइम देंगे, लेकिन जो अगला तीस दिन का टाइम देंगे उस तीस दिन पे हम आपसे आठ परसेंट इंटरेस्ट चार्ज करेंगे। दो बातें समझ में आ गई मुझे कि सामने वाले बंदा या तो आज दे दे डिस्काउंट ले ले, या तो 90 डेज बाद दे तो भी कोई समस्या नहीं, साठ दिन में दे देगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 90 डेज और तीस दिन का हम आपसे इंटरेस्ट लेंगे, ठीक है। एक्स वाई जेड भाई साहब, इनके पास 25 लाख रुपया कैश अवेलेबल है, 25 लाख, ये डॉलर्स में है, ये रुपीस में है, ठीक, ये मिलियंस में, ये लैक्स में है। और रिमेनिंग अमाउंट, और बोले 25 लाख तो है भाई, लेकिन अभी पेमेंट करना तो बोले जो भी पैसा लगेगा बैंक जो है वो लोन दे सकता है नब्बे दिनों तक के लिए, नब-, नाइन्टी डेज के नहीं, अप टू नाइन्टी, उससे ज़्यादा के लिए लोन नहीं मिलेगा। तीस दिन के लिए चाहिए मिलेगा, साठ दिन के लिए चाहिए मिलेगा, नाइन्टी डेज के लिए चाहिए मिलेगा, लेकिन उसके बाद नहीं, अप टू, लेकिन रेट कितना ले लिया जाएगा, नाइन परसेंट पर एनम, ठीक है।
ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आई कि हमें बैंक से लोन मिल सकता है। बैंक बना दो ना सर पिक्चर में, बैंक बनाओगे तो अच्छा लगेगा। चलो ये लो जी, ये हमारे यहाँ की बैंक है और हमें यहाँ से मिल सकता है लोन कितने परसेंट पे? नाइन परसेंट। और सुनो, पच्चीस लाख हमारे पास है ऑलरेडी रुपीस, पच्चीस लाख हमारे पास ऑलरेडी है। स्पॉट रेट दिया, सिक्सटी डेज रेट दिया एंड नाइन्टी डेज रेट दे रखा। बिड आस्क का झंझट नहीं है तो टेंशन वाली बात नहीं है। Advice which one of the following option would be better for X Y Z. Option दे रखा, ये ऑप्शन वन है, ये ऑप्शन टू है, ये ऑप्शन थ्री। ठीक है, देख पढ़ लेंगे इसको। एक साल में आपको तीन सौ साठ दिन लेना है, वैसे भी हम थ्री मंथ के हिसाब से कर लेते हैं। ठीक है, compute your working up to four decimal places तक और कैश फ्लो आपको इन रुपीस करोड़ करोड़ में काम करना। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलो ऑप्शन तो पढ़े, बोल क्या रहा। पहला बोल रहा कि अभी की अभी पेमेंट करो एक्स वाई जेड को। ठीक है, फायदा क्या है साहब अभी का पेमेंट करने? बोले फायदा देखो एक क्या है फायदा, देखो दो फायदे मैं आपको गिना रहा हूँ। पहला तो अभी आपको डिस्काउंट मिलेगा, हाँ ठीक है, डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। और सुनो, अभी पेमेंट करोगे तो आपको जो डॉलर है वो sixty six point nine eight के हिसाब से मिल जाएगा। ले देरी करोगे तो भैया ज़्यादा में महँगा होने वाला है डॉलर, दिख रहा है आपको। बैंक वाले से जब पूछने गए तो उन्होंने कहा अभी खरीदोगे तो सस्ता, बाद में खरीदोगे तो आपको कॉस्टली पड़ेगा। तो दो फायदे देखा जाए तो, एक तो यूएस का सप्लायर हमको डिस्काउंट दे देगा, ठीक है जी। दूसरा क्या फ़ायदा है? दूसरा फ़ायदा है कि हमको सस्ते में काम हो जाएगा। हाँ, लेकिन इसके लिए अभी फंड चाहिए और फंड की व्यवस्था तो वैसे भी हमारी वाली बैंक कितने परसेंट के हिसाब से दे रही है? Nine percent. तो मैं ये देखना चाहता हूं कि नौ तीस दिन, सॉरी नाइन्टी डेज बाद जब इस बैंक को पैसे वापस करूंगा, फिर से बोल रहा हूं, तो कितना कैश आउटफ्लो होगा, एक बार देख लेते हैं। हमें चाहिए कितना सर? हमें चाहिए आठ मिलियंस। पहला वाला ऑप्शन पहले कर रहा हूँ, आठ मिलियंस में तीन जीरो तीन जीरो छः, पर उसका हमको डिस्काउंट मिल जाएगा तो हमें नाइन्टी नाइन परसेंट ही पेमेंट करना है। यस, किधर गया कैलकुलेटर? तीन zero into ninety nine percent, तो सर ये आ गया dollar seventy nine lakh twenty thousand. हाँ बोलो, हाँ। और ये किस हिसाब से खरीदेंगे? Sixty six point nine eight.
into sixty six point nine eight. तो जो आया वो आया, बहुत सारा, हमें रुपीज़ इन करोड़ में डिवाइडेड बाय वन करोड़ कर देते हैं, डिवाइडेड बाय वन करोड़, तो करोड़ में आ गया। तो हमें लगेगा आज rupees fifty three point zero four eight one six C R. इतना फंड लगेगा, इतना रुपया लगेगा। कब लगेगा साहब? आज। क्यों आज लगेगा? क्योंकि हमें इतना नहीं, इतना डिस्काउंट काटने के बाद इस यूएस सप्लायर को इतना डॉलर का पेमेंट करना है, वो हमें 66.98 के हिसाब से मिल जाएगा। तो हमें टोटल आज लगेगा 53 पॉइंट, तो इतना बैंक से उधार लेना पड़ेगा, इतना उधार नहीं लेना पड़ेगा, हमारे पास तो 25 लाख पहले से है, तो उसको यूज कर लेंगे। 25 लाख को क्या बोलेंगे? 0.25 करोड़, ये हम यूज कर लेंगे, माइनस पॉइंट टू फाइव। तो हमें जो नेट लगेगा वो लगेगा सर fifty two point seven nine eight two, इतना लगेगा। कब लगेगा? आज। कहाँ से उधार लोगे? बैंक से। कितने परसेंट के हिसाब से सर? नाइन परसेंट के हिसाब से उधार ले लेंगे। तो नब्बे दिन का देख लो, nine into ninety divided by three sixty divided by hundred, one point zero two two five with interest into fifty two point seven nine eight two. तो टोटल मिलाकर हमारा बैंक को कैश आउटफ्लो होगा फिफ्टी थ्री पॉइंट चार डिजिट में करना है, nine eight six one six two C R. तो भाई साहब टोटल कैश आउटफ्लो आ रहा है fifty three point nine eight six two crore in rupees with interest. देखते क्या किया इन्होंने। इन्होंने कहा अभी के अभी पेमेंट करेंगे तो sixty six point nine eight spot rate है, डिस्काउंट काटने के बाद सेवन पॉइंट नाइन टू मिलियंस का पेमेंट करना है और उसको हम स्पॉट रेट पे खरीदेंगे तो इतना करोड़ चाहिए, उसमें से हमारे पास कैश अवेलेबल है, तो जो बचा ये लोन रिक्वायरमेंट है और 90 डेज़ का इंटरेस्ट मिलाकर fifty three point nine eight six two और यहाँ गए fifty three point nine eight six two. तो पहला वाला अल्टरनेटिव बड़ा आसान था, कुछ समझाने वाली बात थी नहीं उसमें, ठीक है। इसको रफ कर दूं क्योंकि मुझे पेज की ज़रूरत पड़ेगी। हो गया यहाँ तक, यस। अगर मैं फर्स्ट अल्टरनेटिव में जाता हूँ तो अब सेकंड अल्टरनेटिव क्या बोल रहा है कि भाई यूएस के सप्लायर को 60 दिन में पेमेंट कर दीजिए, 60 दिन में कर देंगे, इंटरेस्ट लगेगा नहीं, 8 मिलियंस का 8 मिलियंस पेमेंट करना पड़ेगा और बैंक से लोन ले लीजिए आफ्टर यूटिलाइजिंग कैश। बोले जो कैश है फॉर 30 डेज हाँ, हाँ, क्या बोला? सप्लायर से को साठ दिन में पेमेंट करो, कर देंगे, बाकी बैंक से लोन लेकर कर दो, ठीक है, तीस दिन के लिए लोन ले लेंगे फॉर थर्टी डेज। लेकिन बोले जो आप पेमेंट करोगे ना, सुनो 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 भाई, इस भाई साहब को यूएस वाले को हमें पेमेंट कब करना, साठ दिन में करने को तैयार है, कोई समस्या नहीं है। बोले साठ दिन में जो पेमेंट करोगे कितना लगेगा पहले वो हिसाब कर देता। पूरा आठ मिलियंस, यस, कितने के हिसाब से, sixty seven point one seven, आठ मिलियंस, तीन जीरो और तीन zero into sixty seven point one six divided by एक करोड़ कर देता, तो सर टोटल लगेगा rupees fifty three point seven two eight zero C R, इतना रुपया लगेगा। अब ये बात इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझना मैं जो बोलने जा रहा हूं। तो इतना रुपया क्या हम बैंक से उधार ले लेंगे तीस दिन? ये पेमेंट कब करना, आज नहीं करना, ये पेमेंट कब करना, साठ दिनों बाद। तो क्या, तो और तीस दिन के लिए, तो इस बैंक से हम तीस दिन के लिए उधार लेने वाले हैं, पर सोच के बताओ क्या इतना रुपया उधार लेना? बोले नहीं, जो आपके पास कैश है ना उसको आप यूटिलाइज कर लेंगे, ठीक है। यूटिलाइज कब करना है, दो महीने बाद। तो वो जो पच्चीस लाख रुपए रखा हुआ, पच्चीस लाख, उस पे क्या हम इंटरेस्ट नहीं कमाएँगे? सोचो ना, आप खुद सोचो, इसमें से सिर्फ मैं माइनस पच्चीस लाख करूँ कि माइनस पच्चीस लाख प्लस उस पे दो महीने के लिए मैंने बैंक में जमा किया होगा, तो उस बैंक से जो मुझे मिलेगा, दो माह हुए, सुनो, जैसे ही दो माह हुए मैं गया बैंक के पास, क्योंकि मुझे दो महीने बाद पेमेंट करना है, मैं बैंक, मैंने कहा बैंक मुझे दे दो मेरा पच्चीस लाख प्लस इंटरेस्ट भी दे दो, और उसको मैं यहाँ यूज कर लूंगा, और जो बचेगा उसको मैं बैंक से उधार लूंगा। एक्चुअल में यही होता है। अच्छा सर, तो वो पच्चीस लाख पे को आप, आप इंटरेस्ट कमाओगे? हाँ। क्या कहीं से कोई इंटरेस्ट का रिटर्न दे रखा है? ये लिखा है बेटे, ये अगर कुछ नहीं तो सर इंटरेस्ट का कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट लिखा है ना, आप अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, ये देखो ना बेटे यहाँ लिखा और वो यहाँ लिखा, यहाँ लिखा avail supplier offer ninety days available further assume, ये वाला इंपॉर्टेंट है, further assume that cash available with X Y Z limited will fetch a return four percent per annum in India till it is unutilised. ये इंपॉर्टेंट है। वो क्या कहना चाहते हैं? बोले जो पच्चीस लाख रुपए है आपके पास उस पर आप इंटरेस्ट कमाओगे अगर आप उसको यूज नहीं कर रहे हो तो, ठीक है जी। क्या नाइन परसेंट कमाएंगे? बोले नाइन परसेंट नहीं, कभी देखा है ऐसा कि उधार लेने का भी वही रेट और जमा करने का भी? बोले कमाएंगे चार परसेंट। मैंने कहा ठीक है, तो एक काम करते हैं ना, पच्चीस लाख रुपए को दो महीने तक के लिए इन्वेस्टमेंट किया, हाँ बोलो हाँ, तो उस पर इंटरेस्ट भी तो मिलेगा चार परसेंट, तो दो महीने का देख लो कितना होता है। It means पॉइंट टू फाइव, चार परसेंट, चार into two by twelve divided by hundred plus one into point two five. तो सर विथ इंटरेस्ट होना चाहिए था zero point two five one seven C R. Fifty three point seven two eight zero minus point two five one seven. तो साहब हमें उधार लेना पड़ेगा fifty three point four seven six three C R. बात समझ में आ रही है? ये 25 लाख प्लस इंटरेस्ट दोनों मिला ना, जो इंटरेस्ट मिला उसका भी तो आप उसको कहोगे यार ये तो मेरा ही पैसा बचा हुआ मैं उधार ले लूँगा। और इसको कितने परसेंट के हिसाब से, 9% कितने महीने के लिए, 30 दिनों के लिए। तो nine into thirty divided by three sixty plus one, nine into thirty divided by three sixty divided by hundred plus one, multiply किससे होगा, one point zero zero seven five into fifty three point four seven six three. तो मेरे हिसाब से कैश आउटफ्लो होना चाहिए fifty three point eight seven seven three की जगह क्या ले लेते फोर सी आर। ठीक, बिल्कुल सिंपल है। लेकिन आईसीएआई ने साहब यहाँ क्या कर रखा, सुनना ध्यान से। उन्होंने क्या कर रखा, उन्होंने कहा कि देखो ऐसा है, ये तो सही है fifty three point seven two eight zero और यहाँ कैश यूज जो किया वो पॉइंट टू फाइव ही किया, मतलब सिर्फ 25 लाख ही यूज कर रहा है। अच्छा sir, fifty three point seven two eight zero minus point two five, तो बोले ये आ गया fifty three point four seven eight zero और इसका into one point zero zero seven five कर लिया, तो फाइनल आंसर आ गया fifty three point eight seven eight seven nine one. यहाँ तक ठीक है। अब जो कैश था, कितना कैश, उस पर इंटरेस्ट कमाया ना 2 महीने का, हाँ सर कितना होता, point two five into four percent into two divided by twelve, तो point zero zero one seven कमाया ना, वो यहाँ से माइनस किया, point zero zero one seven यहाँ से माइनस किया, minus fifty three point eight seven nine one. तो आईसीएआई का आंसर इसमें आया है fifty three point eight seven seven four. बात समझ में आ रही है कि क्या गलती मुझे नज़र आ रही है? इनका ये कहना, सुनना ध्यान से, इन्होंने क्या एज्यूम किया, मैं बताऊंगा इसका सॉल्यूशन। इन्होंने ये एज्यूम किया कि साहब जो 25 लाख रुपए हम जमा करेंगे 2 महीने बाद, ठीक है, 2 महीने बाद हम पैसे निकाल लेंगे, इंटरेस्ट भी निकाल लेंगे, लेकिन जो यूज करेंगे ना वो सिर्फ 25 लाख करेंगे, इंटरेस्ट यूज नहीं करेंगे। ये क्या तरीका हुआ? It means यहाँ इन्होंने सिर्फ 25 लाख ही माइनस किया है और इंटरेस्ट 2 महीने का फिर अलग से माइनस किया। ऐसे क्यों कर रहे हो भाई, इंटरेस्ट भी तो यहाँ से यूज करो ना। देखो मैं आपको बता रहा हूँ क्या किया है ना, कोई दिक्कत की यार sixty seven point one seven ठीक है, और डॉलर एट मिलियन यहाँ भी ठीक है। लोन रिक्वायर्ड चाहिए ये फोर सेवन एट ज़ीरो, बेटे यहाँ देखो यहाँ seven two eight zero four seven, इन्होंने point two five crore minus किया है बस। अच्छा सर, और फिर उन्होंने ये जो है point two five crore minus करके आया और उस पर इंटरेस्ट ले लिया थर्टी डेज का, ठीक ठीक है सर। तो अब जो आया आ, और उस पे जो इंटरेस्ट है ये थर्टी डेज का, उस पे इंटरेस्ट जितना लोन रिक्वायर, लोन रिक्वायर्ड कितना है, सुना ध्यान से बेटे क्या गलती हुई है, ये किया ठीक है, रेट है इतना लोन चाहिए पॉइंट टू, बोले लोन रिक्वायर्ड है forty three point four seven eight zero, forty three point four seven eight zero मतलब कौन सा वाला, ये वाला, सिर्फ पच्चीस लाख माइनस किया है जबकि इसमें से इंटरेस्ट भी माइनस करना चाहिए था। अच्छा सर ये किया और उसके बाद इंटरेस्ट को अलग से माइनस करके ये वाला आंसर निकाला fifty three point eight seven seven four, ये दिख रहा है आपको fifty three point eight seven seven four, ठीक है। पर मैं आपसे ये fifty three point eight seven seven four, sir वैसे भी तो आंसर इतना ही आ रहा ना फिफ्टी, बेटे वो तो उतना ही आएगा, इंटरेस्ट का जो फिगर है वो बिल्कुल नॉमिनल है, लेकिन अगर मैं कहूँ सही जो मेथड है वो ये होना चाहिए था। मेरे आप सर आपके भी तो आंसर दोनों मैच हो रहे हैं, हाँ हो रहा है, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि इंटरेस्ट का फिगर नॉमिनल है इसी वजह से ये मैच हो रहा है, लेकिन मेथड जो है इनका पूरी तरह से सही नहीं है, ठीक है। ठीक है सर, बहस करने का कोई मतलब नहीं है, जैसा आईसीएआई ने किया है वैसे ही हम भी करेंगे, बिल्कुल सही सोच रहे हो आप। लास्ट वाला टॉपिक करें ख़त्म, यस लास्ट वाले की मैं बात कर रहा हूँ, अब देखते लास्ट वाला थ्री। बोले एक काम करो भाई, यूएस वाले को ना एक काम करो, नब्बे दिन बाद पेमेंट करो विथ इंटरेस्ट, और इंटरेस्ट कितना देना है उनको ऊपर ही लिखा था, इंटरेस्ट देना उनको आठ परसेंट, तो इसमें कुछ सोचने वाली बात है ही नहीं है। टोटल कितना पेमेंट करना आठ मिलियन, और विथ इंटरेस्ट मतलब आठ into ninety divided by three sixty divided by hundred plus one point zero two into आठ मिलियन, इक्यासी लाख साठ हजार इंटू किस रेट से खरीदोगे sixty eight point zero three, जो आया डिवाइडेड बाय हंड्रेड लैक्स, तो सर ये आ गया करोड़ में fifty five point five one two four eight, कोई शक नहीं। इसमें से माइनस कर दीजिए, क्या माइनस करोगे इसमें से? अच्छा सर लोन, लोन की ज़रूरत ही नहीं है, सीधा आप ती-, आप लोन की क्या सामने वाले को विथ इंटरेस्ट दे रहे हो पेमेंट, तो कोई बात ही नहीं, ख़त्म हो गई। पर इसमें से माइनस क्या करोगे, point two five crore plus interest ninety days का, तो कितने परसेंट पे, चार, four into three by twelve divided by hundred plus one into twenty five, sorry point two five होना चाहिए। विथ इंटरेस्ट माइनस कर दीजिए point two five two five, तो बस देख लीजिए minus fifty five point five one two five होना चाहिए, राउंड ऑफ करूँगा तो सर ये आ गया fifty five point two six C R. ये तो आसान था, इसमें ज़रूरत थी नहीं समझ। ओहो आठ मिलियंस, ठीक है, उस पर इंटरेस्ट जोड़ा और ये मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया, ठीक है, fifty four point seven eight six six. गड़बड़ हो गया क्या, आठ, अच्छा सुनो सुनो, मैं नाइन्टी डेज़ का इंटरेस्ट ले रहा, सिर्फ तीस दिन का इंटरेस्ट लगेगा। ओहो सर ये गलती हो गई, यस आठ into thirty divided by three sixty divided by hundred plus one, तो ये आ गया था one point zero zero six six seven into आठ millions divided by into sixty eight point zero three divided by एक करोड़। तो सर ये गलत है, यस ये आता fifty four point seven eight six eight C R, इसमें से माइनस हो जाता point two five two five, तो फाइनल आंसर आ जाता fifty four point five three four three. Sir आपसे गलती क्या हुई थी? गलती ये हुई थी आठ परसेंट मैंने पूरा नाइन्टी डेज़ का इंटरेस्ट लिया था, जबकि यहाँ सिर्फ थर्टी डेज़ का जो एक्स्ट्रा तीस दिन है ना उसी का इंटरेस्ट ले रहा है, ठीक है, ठीक है sir, fifty three point fifty four point five three four one, five three four one है, ठीक है, राउंडेड ऑफ की वजह से मिस्टेक हुआ, ठीक है जी, ठीक है सर। तो इसमें से सबसे ज़्यादा जिसमें कैश आउटफ्लो कम है वो बेस्ट होगा, तो आप देख लीजिएगा कैश आउटफ्लो कम किसमें है, तो यहाँ लिखा हुआ cash outflow in option number two, तो option number two is better. इस क्वेश्चन में खास बात क्या थी? इस क्वेश्चन में खास बात बस एक ही थी कि इसमें कैश दिया था पच्चीस लाख रुपए, इसकी वजह से इधर उधर हो सकता, बाकी क्वेश्चन में ऐसा कुछ है नहीं है जो आपको समझ में ना आए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहा है, ये क्वेश्चन जो कि एग्जाम में आया हुआ है, एग्जाम में जनवरी 2021 में, मतलब सर इसी साल की बात है, यस, न्यू सिलेबस। और सुनो 8 नंबर का क्वेश्चन आया हुआ है, 8 नंबर का। सर क्या खास बात है इसमें, जरा देखते हैं। लिखा X Y Z has taken 6 month loan from its foreign collaborator for dollar two million. सोचने वाली बात ही नहीं है, लोन कहाँ से ले लिया गया है, फॉरेन से। कितने माह के लिए, बोले 6 महीने बाद हमको पैसे वापस करना है। यहाँ सवाल ही पैदा नहीं है कि इंडिया से उधार लोगे कि डॉलर में, डॉलर में उधार ले लिया है भाई, ठीक है। और पेमेंट कब करना है, 6 महीने बाद। डर किस बात का। और कौन सी कंपनी है, एक्स वाई जेड, यहाँ बताया नहीं इंडिया है कि नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। जो इंटरेस्ट जो पेबल होगा वो होगा लाइबोर प्लस 1%, ठीक है। फॉलोइंग इंफॉर्मेशन ये दिया, I N R मतलब रुपीस पर डॉलर हो गए, हाँ जी रुपीस पर डॉलर। 6 मंथ फॉरवर्ड रेट दे रखा है, स्पॉट रेट और 6 मंथ फॉरवर्ड रेट। रेट दे रखा है 2% और इंडिया का रेट है 6%, ठीक है भाई। मांग क्या रहा है, calculate rupees requirement if forward cover is, अगर आप फॉरवर्ड कवर में जाते हो तो कितना रुपया लगेगा, तो बड़ा आसान है, फॉरवर्ड कवर में जाओगे जाना ही पड़ेगा फॉरवर्ड कवर, या तो अनहेज रहने दो पोर्स, रहने दो पोर्शन, लेकिन यहाँ सुनो forward cover dollar two millions, dollar two millions, ठीक है। कितना पेमेंट है, लाइबोर प्लस 1 और डॉलर मतलब टू, टू प्लस वन कितना होता है sir, two plus one three percent, पर छः महीने का डेढ़ परसेंट, तो into one point zero one five, तो हमें टोटल पेमेंट करना पड़ेगा dollar two zero thirty thousand. और फॉरवर्ड कवर पहले से 68.4575, तो टोटल रुपीस रिक्वायरमेंट है 138968725। इसमें क्या किसी भी टाइप की प्रॉब्लम होनी है? किसी टाइप की प्रॉब्लम होना ही नहीं था। कहाँ गया? 138968725। ठीक, आसान है। प्रेजेंटेशन ऐसे ही करोगे तो ज़्यादा अच्छा। फर्स्ट पॉइंट में तो कुछ था ही नहीं। पॉइंट नंबर 2 देखते क्या बोल रहा है। Advise the company on forward cover. साहब कंपनी को आप एडवाइस कीजिए कि फॉरवर्ड कवर आप करोगे कि नहीं करोगे।
तो एडवाइस करने के लिए हमें ये करना है कि फॉरवर्ड क्या कर रहा है बाई, तो फॉरवर्ड एक्सपेक्टेड फॉरवर्ड रेट निकालना पड़ेगा। ये जो फॉरवर्ड रेट है ये एक्चुअल में दे रखा है और हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें फॉरवर्ड रेट निकालना पड़ेगा। हमको ये नहीं मालूम, या वो बता देता कि देखो देखो इस क्वेश्चन को जब मैं कर रहा था तो मेरे मन में ये आया था कि फॉरवर्ड कवर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो इसके लिए मुझे पता लगाना पड़ेगा कि मुझे क्या लगता है कि फॉरवर्ड रेट क्या हो सकता है। मुझे क्या लगता है फॉरवर्ड रेट नहीं कि छः महीने बाद रेट क्या हो सकता है। बात समझ, अगर मुझे ऐसा लगता है कि डॉलर यार सस्ता हो जाएगा छः महीने बाद, तो मैं फॉरवर्ड कवर नहीं करूंगा, जरूरत ही नहीं है, मैं सीधा जाके डॉलर खरीद लूंगा। मुझे मालूम है ये जो है ये महंगा बिक रहा है, महंगा, इससे भी सस्ते में मिल सकता मुझे अगर डॉलर, तो नहीं करूंगा फॉरवर्ड कवर। पर मुझे फ्यूचर छः महीने बाद का मुझे क्या लग रहा है वो वाला रेट चाहिए ना, वो नहीं दिया, पर रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा है, कहाँ कहाँ का, इंडिया का भी और यूएस का भी। क्या आईआरपी को यूज करके फॉरवर्ड रेट निकाल सकते हैं? यस, थियोरेटिकल फॉरवर्ड रेट, तो वो तो हमको आता है। बोलो स्पॉट रेट कितना है सर? Sixty eight point five two seven five. ऊपर रुपया का रेट आएगा और छः महीने का देख लो रुपये का रेट कितना जाएगा, रुपया का रेट है वन पॉइंट ज़ीरो थ्री छः महीने का ना, और यहाँ वन पॉइंट ज़ीरो वन, तो ये आईआरपी के हिसाब से निकल जाएगा। तो साहब ये आ गया sixty nine point eight eight four five. क्या डॉलर महंगा हो रहा है? यस, होगा ही ना, आईआरपी के हिसाब से ये छः परसेंट है। जहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट, आईआरपी क्या बोलता है, जहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा होगा वहां की करेंसी स्ट्रांग होगी। अगर मैं आईआरपी के हिसाब से बात करूं, आईआरपी बेटे बेटे कॉमन सेंस लगाओ यार, बहुत ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट है। आईआरपी के हिसाब से अगर मैं लगाऊं तो डॉलर महंगा होना चाहिए, हाँ बोलो हाँ। अगर डॉलर, पर मुझे क्या फॉरवर्ड कवर करने से डॉलर सस्ते में मिल रहा है? हाँ, तो फॉरवर्ड कवर कीजिए, कीजिए फॉरवर्ड कवर, और इससे भी सस्ते में मिल रहा है, और ये होना ही है भाई, ये तो स्पॉट रेट से भी सस्ता हो गया, तो ये मुझे आईआरपी लगानी नहीं चाहिए। मैं जानता हूँ आईआरपी लगाओगे तो डॉलर महंगा ही दिखेगा, लेकिन मुझे तो यहाँ सस्ते में मिल रहा है। फॉरवर्ड कवर करो हंड्रेड परसेंट। बोल रहा है कि नहीं नहीं, अगर रेट ये हो जाता स्पॉट रेट 68.4275 होता तो हाँ, अब थोड़ा निकाल कर देखते हैं 68.4275 डॉलर स्ट्रांग होगा, पर कितना स्ट्रांग होगा जरा ये भी देख लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ 4275 है और यहाँ वाकई डॉलर स्ट्रांग हुआ है, तो वो भी इसी तरह से निकाल कर देखेंगे और देखेंगे फॉरवर्ड कवर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो देखोगे यहाँ इन्होंने निकाला 69.8845, कंपनी को फॉरवर्ड कवर करना चाहिए। क्यों? क्योंकि rate after six month is higher than forward rate. भाई महंगे में क्यों करो करोगे जब बैंक वाला आपको सस्ते में डॉलर देने को तैयार है।
बोले अगर रेट ये हो जाता तो भी फिर निकालना, फिर भी भैया डॉलर बहुत ज़्यादा महँगा होने वाला, बैंक वाला सस्ते में दे रहा तो फॉरवर्ड कवर कीजिए ज़्यादा अच्छा। तो क्वेश्चन ये था, कितने नंबर का था यार ये क्वेश्चन? आठ नंबर का क्वेश्चन था। ये वाला पॉइंट फर्स्ट वाला तो चलो ठीक है, ये तो ऑलरेडी हमारे प्रैक्टिस मैनुअल में कहीं ना कहीं डले हुए हैं। पॉइंट नंबर टू में हो सकता है आपको सोचने की ज़रूरत पड़ सकती थी। पॉइंट नंबर वन तो आपसे आसानी से बन जाता। ठीक है सर, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यस, चलो जी, अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स। और क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने, क्या ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है? हाँ बोलो हाँ। मई 2019 न्यू सिलेबस में आया था और आठ नंबर का क्वेश्चन आया था सर, आठ नंबर का। पढ़े? हाँ सर। लिखा K limited currently operates from four different buildings, चार अलग अलग बिल्डिंग्स में ऑपरेट करते हैं business, and wants to consolidate its operation into one building which is expected to cost rupees 90 crores. बोले सारा काम हम एक ही बिल्डिंग में करेंगे और कॉस्ट जो है उसका आ रहा है रुपीज 90 करोड़। ठीक है। The board of K Limited had approved the above plan and to fund the above cost. और इसके लिए पैसों का अरेंजमेंट हो जाएगा, चिंता नहीं है। और पैसों का अरेंजमेंट हो रहा एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग ECB के थ्रू। और इसके लिए कितना पाउंड, टेन मिलियंस पाउंड्स आप ले रहे हो किससे, जी बैंक लिमिटेड। तो किसी बैंक से, कोई जी बैंक लिमिटेड है उससे हम पाउंड्स में, पाउंड्स मतलब सर ये करेंसी ऑफ बोरोइंग्स है, यस। और कहाँ से, बोले इंडिया से उधार नहीं ले रहे हैं हम, बाहर से उधार ले रहे हैं, पाउंड्स में उधार ले रहे हैं। और कितना पाउंड्स, बोले पाउंड्स टेन मिलियंस। ठीक है। The loan will be avail on, बोले लोन जो अवेल होगा वो फर्स्ट अप्रैल 2019 और हाफ ईयरली रेस्ट छः छः माह में पेमेंट करना पड़ेगा। एवरेज लोन मैच्योरिटी लाइफ है 3.4 इयर्स विथ ओवरऑल टेन्योर है 5 इयर्स। उसमें होता क्या है सर, ये एवरेज लोन बेटे अगर मैं कहूँ वेटेड एवरेज, कुछ लोन्स ऐसे होते एक साल के लिए, कुछ लोन्स ऐसे भी होते हैं पाँच साल के लिए, कुछ लोन्स चार साल के लिए, उसका हम वेटेड एवरेज करते हैं। प्रिंसिपल तो ऑन एन एवरेज 3.4 इयर्स आया। और बहुत सारी स्टोरी है average maturity, average loan maturity निकालने की, पर उतना हमें नहीं सीखना है। हमारे काम की चीज़ें ओवरऑल टेन्योर तो है पाँच साल, लेकिन जो वेटेड एवरेज है ना मैच्योरिटी पीरियड वो है 3.4। एवरेज ड्यू डेट पढ़ा होगा तो बात समझ में आएगी, और नहीं भी पढ़ा होगा तो यहाँ अभी मैं समझा नहीं सकता, अभी समझा सेपरेट इस क्वेश्चन को डाल दूँगा वो अलग बात है।
सर ये क्या पॉइंट क्या कहना चाहता हूँ और इसकी ज़रूरत कहाँ पड़ेगी, इसकी ज़रूरत कहाँ पड़ेगी ये मैं अभी ये पक्का मैं बताऊँगा, इसके लिए थोड़ा सा रुकोगे। अब जब लोन लोगे तो प्रोसेसिंग फीस भी लगेगी, अप फ्रंट फी 1.2%, ठीक है। Interest cost is pound 6 month, बोले इंटरेस्ट जाएगा भाई लाइबोर प्लस 2.5%, जो भी लाइबोर का रेट रहेगा हर छः छः माह में उसमें 2.5% ऐड कर देना। तो जब लाइबोर, और सुनो 6 मंथ लाइबोर भी दे रखा 1 पॉइंट, ये तो टाइम पास हो गया फिर तो। जब लाइबोर दे दिया तो उसमें 2.5 तो हम वैसे भी ऐड कर देंगे ना यार, it means 1.05 plus 2.5 ही ऐड हो जाएगा। तो हर, हर छः छः महीने में आपका पर एनम होगा, तो इतना इंटरेस्ट आपको देना पड़ेगा, ठीक है। ये पर एनम है, है ना, ये 1.05 6 मंथ लाइबोर 1.05% per annum. K Limited also enter into a GBP INR has 1 pound is equal to rupees 90 to cover the exposure on account of the above ECB loan and the cost of hedge is coming to 4%. बेटे आज नहीं तो कल हमने जो एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरिंग किया है, हमें पाउंड्स वापस तो करना पड़ेगा खरीद के। तो बोले खरीदोगे तो खरीदोगे तो बोले एक पाउंड आपको 90 रुपए का के हिसाब से ही मिलेगा, चिंता करने की कोई बात नहीं है। इट मीन्स हमें टेंशन खत्म, एक पाउंड 90, लेकिन इसका कॉस्ट हमको आ रहा हर साल का 4% पर एनम। आ जाने दो, फ्लक्चुएशन तो खत्म हो गया। As a financial manager given the above information and taking 1 pound is equal to 90 रुपया ले लेना, calculate point number 1, calculate the overall cost, overall cost निकालना है in percentage and in rupees term annual basis. Annual basis पर ओवरऑल कॉस्ट कितना पड़ा इन परसेंटेज, तो इन परसेंटेज तो दिख रहा है आपको इंटरेस्ट 1.05 और 2.0, देख ले एक बार, यस। एक तो इंटरेस्ट ले लीजिए भाई 1.05 प्लस 2.5, 1.05 प्लस 2.5, तो सर 3.55%, बिल्कुल 3.55% तो सिर्फ ब्याज का जाएगा, इसके अतिरिक्त क्या है सर, ये कॉस्ट ऑफ हेजिंग भी तो है 4%, हाँ ये भी तो लेना पड़ेगा 4%, ठीक। इन परसेंटेज देखते हैं कि पर एनम कितना कॉस्ट आएगा। 3.55 किस चीज़ का हो गया, इंटरेस्ट का, 4% किसका हो गया, कॉस्ट ऑफ हेजिंग, और एक चीज़ बची है और वो बची है processing fees, up front fees.
क्या ये हर साल जाएगा? नहीं सर, ये तो एक साथ गया है, पर उसको हम एमोर्टाइज तो कर सकते हैं। तो सर 1.20 है एक साल का, तो डिवाइडेड बाय लोन का जो लाइफ है वो कितने साल है, तो हर साल का जाएगा। सर 5 लेना है कि 3.4? 3.4 लेना है बेटे, 3.4 आपको एवरेज लोन में, बस इसका यूज यही है और कोई यूज नहीं है। तो 1.2 डिवाइडेड बाय 3.4, तो उस हिसाब से 0.35%। सबको जोड़ लेते हैं, 3.55 interest plus 4 cost of hedging plus 0.35, तो आपको कितना कॉस्ट पड़ रहा है इन परसेंटेज? 7.9% इन परसेंटेज। इन रुपीज भी निकाल सकते हैं कि आराम से कितना है भाई। सर टोटल लोन कितने का है? लोन है 10 मिलियंस, उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए सर करंट एक्सचेंज रेट 90 और उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए 7.9%, तो रुपीज़ में भी आंसर आ जाएगा। देख लेते हैं आ, कितना था, dollar ten millions into ninety into seven point nine percent, तो कॉस्ट आ गया रुपीज़ में seven one one double zero three zero. तो पहले पॉइंट में यही मांगा था, पॉइंट नंबर 1 में कुछ स्पेशल नहीं, पॉइंट नंबर 1 में इन परसेंटेज बोला है, इन रुपीज़ बोला है और दोनों में निकाला। इन परसेंटेज ये दिख रहा है, दिस इज, ये क्या चाहिए, interest, this is cost of hedging, this is up front fees. बस एक इंपॉर्टेंट बात है कि डिवाइड करना है आपको लाइफ से, इसमें तो ये तो बात समझ में आती है। रुपीज़ में निकालना आसान था, रुपीज़ में भी मैंने निकाल लिया। पॉइंट नंबर 1 क्या हमारा खत्म हो गया? Yes. Point number 2, what is the cost of hedging in rupees term. Cost of hedging निकालना है तो इस बार इसको जो मल्टीप्लाई करना 7.9% से ना करके 4% से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कॉस्ट ऑफ हेजिंग आ जाएगा पर एनम बेसिस पे। तो ये तो आसान है, 10 millions into 90 into 4%, तो ये आ गया कॉस्ट ऑफ हेजिंग। कितना आ गया rupees three six three six zero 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 zero, this is cost of hedging into three point four भी कर सकते हो अगर आपको टोटल में निकालना, पर टोटल में निकालना सीधा सीधा काम कर लिया मैंने, कॉस्ट ऑफ हेजिंग निकाल लिया पर एनम बेसिस पे। तो पॉइंट नंबर 2 भी हो गया, 1 भी हो गया, 2 भी हो गया। ठीक है सर, तो कोई समस्या किसी टाइप की नहीं, पॉइंट नंबर 1 और 2 में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब बात किसकी करते हैं, पॉइंट नंबर 3, ये इंपॉर्टेंट है।
इफ के के लिमिटेड क्या बोल रहा है जरा देखते हैं। If K limited want to pursue an aggressive approach, साहब वो एग्रेसिव अप्रोच बोले नहीं करते हेजिंग, जो होगा देखेंगे, ठीक है भाई। अगर हेजिंग नहीं करते हैं तो हेजिंग का पैसा बचा लोगे आप, ठीक है। जो एनुअल है ना thirty six zero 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 ऐसा कुछ निकला था। What would be the net gain और loss for K limited if rupees depreciate or appreciate against pound by 10% at the end of 5 years, assuming that loan is repaid in pound at the end of 5 years. Ignore time value of money and taxation and calculate. बोले रुपया अगर अप्रिशिएट हो गया तो, रुपीस की बात कर रहा ना, यस, अगर रुपीस डेप्रिशिएट हो गया तो हमें पेमेंट करना है किस चीज़ का, पाउंड्स का। हम भगवान से क्या प्रार्थना करें, भगवान प्लीज़ पाउंड अप्रिशिएट मत करना, मतलब रुपया डेप्रिशिएट मत करना, यही होता है। अभी पाउंड का रेट क्या चल रहा है sir, pound one is equal to rupees चल रहा है 90। मैं आपसे बोल रहा हूँ पाउंड वन को 10% से बढ़ा देंगे तो रुपीज़ 99 हो गया। बोलो रुपया अप्रिशिएट हो रहा है कि डेप्रिशिएट? डेप्रिशिएट। अच्छा 90 का 9 रुपये, या फिर और क्या हो सकता है? और सर पाउंड वन को हम रुपीज़ 81 कर दे तो रुपया क्या हो गया, दिस इज अप्रिशिएट। बात समझ में आ रही है ना? ये क्या हो रहा है, रुपया डेप्रिशिएट, ये क्या हो रहा है, रुपया अप्रिशिएट। अप्रिशिएट डेप्रिशिएट समझते हो? यस। क्या यहाँ पाउंड महँगा हो गया? हाँ, तो हमें लॉस हो गया बेटे। कितने का लॉस हो गया? तो नाइन इंटू कितना, दस मिलियन, टेन मिलियंस, ये कर लीजिए, लॉस हो गया, लेकिन हमने कुछ बचा भी तो लिया। और क्या बचा लिया हमने, हेजिंग का कॉस्ट बचा लिया। अगर 81 हो गया पाउंड का रेट तो यार हमें तो फायदा हो गया नाइन इंटू टेन मिलियंस, और हेजिंग का कॉस्ट बचाया वो अलग ले लेना। बात समझ में आ रही है? बस यही हमको एक्सप्लेन करके बताना है कि यार रुपया डेप्रिशिएट हो रहा तो नो डाउट हमको लॉस है, लेकिन कुछ बचा भी लिया हमने कॉस्ट ऑफ हेजिंग। अगर अप्रिशिएट हुआ तो इधर तो कमाए कमाए और सेविंग भी कर लिया आपने, हेजिंग किया ही नहीं तो उससे भी फायदा हो गया। और हेजिंग किया नहीं ये कैसे पता लग रहा है? उन्होंने कहा एग्रेसिव अप्रोच अडॉप्ट करना है। ठीक है, अभी मैं और बातें करूंगा, एक बार देख लें। अच्छा सर इन्होंने कैसे करा, इन्होंने तो हद कर दिया, इन्होंने दो तीन अल्टरनेटिव से करवाया है। हम दो तीन अल्टरनेटिव से नहीं कर रहे सर, हम एक ही अल्टरनेटिव से करेंगे। और कौन सा, ये वाला, सीधा इस पे आ जाओ, सीधा यहाँ से देखेंगे।
Interest 3.55, hedging cost ले लिया, वन टाइम फीस है डिवाइडेड, तो ये पॉइंट थ्री ये ऐड की है और ये ऐड की, इन दोनों को ऐड करके कितना आ गया 7.9% रुपीज़ में ये आ गया कॉस्ट ऑफ हेजिंग, रुपीज़ में ये आ गया, कहाँ गया ये आ गया एनुअल बेसिस पे, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट है पॉइंट नंबर थ्री, अगर आप एग्रेसिव अप्रोच करते हैं, रुपीज़ जो है डेप्रिशिएट हो रहा है, डेप्रिशिएट में हमको लॉस होने वाला है, तो हमें लॉस है नब्बे मिलियंस का, नाइन्टी इंटू टेन परसेंट नौ, नौ इंटू टेन नब्बे मिलियंस, लेकिन हमने हेजिंग कर लिया थर्टी सिक्स मिलियन, तो फिफ्टी फोर मिलियंस का नेट लॉस है। लेकिन रुपया एप्रिशिएट हो रहा है तो नब्बे मिलियन का तो फ़ायदा है ही है, साथ में थर्टी सिक्स मिलियन का फ़ायदा, तो वन ट्वेंटी सिक्स मिलियन टोटल हम बचा लेंगे, फ़ायदा हो जाएगा। सिंपल है। एक समस्या भर इसमें मुझे ये समझ में आई कि भाई रुपया के विषय में बोला है, रुपया एप्रिशिएट और डेप्रिशिएट, तो सर आप ही ने समझाया है कि पाउंड रुपया बोला है ना, तो रुपया में कभी मल्टीप्लाई नहीं होगा, रुपया में तो डिवाइड करके करते हैं ना सर, आप भूल गए। अगर बोलता पाउंड एप्रिशिएट तो अलग बात होती, पाउंड एप्रिशिएट तो अलग बात होती, फिर ठीक था, लेकिन बात है कि रुपया एप्रिशिएट डेप्रिशिएट बोल रहा है, आप ऐसे कैसे कर सकते हो? सॉरी, इसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता। यहाँ आईसीएआई ने ऐसे ही सॉल्व कर रखा तो मैं ऐसे ही करवाया सजेस्टेड में, यहाँ के लिए सॉरी, ठीक है। बाकी कॉन्सेप्चुअल में कुछ था नहीं क्वेश्चन, हाँ क्वेश्चन नया था, क्वेश्चन बनता नहीं इतने आसानी से तो नहीं बनता, आप लोगों से भी नहीं बनता, मैं पक्का बोल रहा हूँ, ठीक है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जी सर, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, नंबर सेवन। और क्वेश्चन नंबर सेवन भी आपके एग्जाम में आया है। ये हालांकि पुराना क्वेश्चन है, वैसे ये क्वेश्चन नहीं डालना चाहिए था, नवंबर 2018 में आया है, न्यू सिलेबस में आया था, आठ नंबर का क्वेश्चन था, पर हो सकता है किसी ने नवंबर 2018 का क्वेश्चन, अच्छा एक्चुअली ये क्वेश्चन अच्छा लगा, वैसे मैं 2018 के बाद का ही क्वेश्चन कवर कर रहा हूँ, पर ये क्वेश्चन वाकई मुझे अच्छा लगा इसलिए मैं करवा रहा हूँ। लिखा क्या है सर क्वेश्चन में, पहले पढ़ ले क्या है, ठीक है पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ। लिखा an Indian company obtain the following quotes, rupees per dollar दिया है और कोट दे रखा है बिड आस्क, स्पॉट रेट दिया है, थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट दे रखा है, सिक्स मंथ फॉरवर्ड रेट दिया है। कंपनी को डॉलर की ज़रूरत है, इंपॉर्टेंट है ये, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, कंपनी को डॉलर की ज़रूरत है कितने पीरियड के लिए, सिक्स मंथ के लिए। Determine whether the company should borrow in dollar or in rupees. Interest rate है, it means सीधी सी बात है करेंसी ऑफ बोरोइंग्स। कॉन्सेप्ट करते हैं हम लोग करेंसी ऑफ बोरोइंग्स का मतलब अगर इंडिया में आपको पैसों की ज़रूरत है, इंडिया मान के चलो, तो साहब उधार लेना है तो उधार कहाँ से ले, या तो इंडिया से ले ले रुपया में, या तो यूएस पहुँच जाए और वहाँ से हम डॉलर में उधार ले ले। तो डॉलर में उधार लेना मतलब बाहर से उधार लेना। अगर बाहर से उधार ले रहे हो आप, दूसरी करेंसी में उधार ले रहे हो, तो क्या सोच कर लेते होगे, सोच कर बताओ। एक तो रेट ऑफ इंटरेस्ट वहाँ का कम होगा, बिल्कुल हाँ, इंडिया में ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट है, यूएस में रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है, तो यूएस से उधार ले लीजिए, दिक्कत क्या है। एक तो ये होता हो, या फिर बाहर से उधार लेने का मतलब है कि जब हम लौटाएंगे उस समय हमको डॉलर सस्ते में मिल रहा होगा। दो ही हो सकती बातें, दो से तीसरी बात नहीं हो सकती। बाहर से क्यों उधार ले रहे हो आखिर? या तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा, या तो डॉलर डेप्रिशिएट होगा कि या सस्ते में खरीद के हम वापस कर देंगे। दो ही बातें हो सकती है। हालांकि डॉलर तो महंगा हो रहा दिख रहा है आपको, पर हो सकता है रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो। इंटरेस्ट रेट इंडिया का दे रखा है, थ्री मंथ का उधार लोगे तो बारह परसेंट और सिक्स मंथ का उधार लोगे तो इलेवन पॉइंट फाइव परसेंट। वाह सर, अजीब सी बात नहीं है? मतलब सर कुछ भी, कुछ भी मतलब सर अगर तीन महीने के लिए उधार लेते हैं तो हमें बारह परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ेगा, बिल्कुल। और अगर छः महीने के लिए उधार लेते हैं तो फिर बारह नहीं eleven point five percent interest. Sir वाह, तो हम छः महीने के हम कम इंटरेस्ट दे रहे हैं ना यार। बेटे नहीं नहीं, मैं आपको ना जाने कितनी बार बताया हूँ कि ये हमेशा पर एनम में रहता है। मतलब सर, मतलब साहब आप बैंक के पास जाते हो और बैंक से पूछते हो कि मुझे तीन महीने के लिए उधार चाहिए, तो बैंक बोलेगा बारह परसेंट पर एनम लगेगा भाई, पर एनम। और मैं कहता हूँ नहीं नहीं मुझे छः महीने के लिए चाहिए, तो बैंक का जो दिल है ना वो कहता है अच्छा आपको ज़्यादा समय के लिए चाहिए कि हमने कहा हाँ, तो बोले ठीक है रेट ऑफ इंटरेस्ट में थोड़ा सा कम कर देता हूँ, आपको लगेगा eleven point five percent per annum. अच्छा तो ये सब की सब पर एनम है, ठीक है सर। ऐसे डॉलर में भी छः परसेंट, डॉलर का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है तो भाई डॉलर का उधार लो। उधार कितने महीने के लिए? छः महीने के लिए। तो भगवान ये तीन महीने के लिए दिया ही क्यों है आपने, समझ में नहीं आता। हो सकता बाद में कुछ रिक्वायरमेंट हो। हाँ, also determine what should be the rate of interest after three month to make the company indifference between three month borrowing and six month borrowing in case of rupees borrowing dollar borrowing. बाप रे सर, ये क्या, ये क्या है, ये, ये, ये जरा समझाओगे, ये वाला क्या चीज़ है, ये वाला पोर्शन, इसके लिए भी थोड़ा रुकोगे क्या? इसके लिए मैं बाद में समझाऊँ, पहले ऊपर वाली बात कर लेते हैं। अब साहब आपको क्या चाहिए? सर हमको डॉलर चाहिए, हमको डॉलर चाहिए। कितना चाहिए ये बताया नहीं, ऊपर दिया। For the purpose of calculation you can take the unit of dollar and rupees as hundred, मतलब आपको डॉलर हंड्रेड चाहिए, ये समझ ले, ठीक है। तो पहले कहाँ से उधार ले? सर इंडिया से उधार ले लेते ना। आपको किस चीज़ की ज़रूरत है? डॉलर।
इंडिया से क्या उधार मिलेगा? रुपया। तो रुपया उधार लेकर डॉलर खरीद लो। सर पहले यूएस से उधार लेते हैं, डॉलर डॉलर मिलेगा ना तो मजा आ जाएगा। चलो यूएस से उधार लेते हैं, सबसे पहले उधार लेते हैं यूएस। तो यूएस वाले को देना पड़ेगा डॉलर हंड्रेड प्लस इंटरेस्ट, छः महीने का कितना है? साढ़े पाँच परसेंट, तो पर एनम है तो five point five into six by twelve divided by hundred plus one, one point zero two seven five into hundred, तो dollar one zero two point seven five इतना वापस करना पड़ेगा और इतना खरीदना पड़ेगा। बैंक डॉलर बेचेगा thirty six point four zero, तो सर हमें लगेगा rupees three seven four zero point one zero. अगर हम उधार किस में ले लेते हैं, अगर हमें उधार लेते हैं यूएस से, तो डॉलर उधार लोगे तो उसको विथ इंटरेस्ट पेमेंट करना पड़ेगा। इतना डॉलर का पेमेंट करना है, कब पेमेंट करना, आज से छः महीने बाद। इतने में हम डॉलर खरीदेंगे थर्टी, और तो हमें टोटल इतने रुपए लगेंगे। उसकी अपेक्षा अगर हम इंडिया से ही उधार ले लेते हैं, इंडिया, अगर हम इंडिया से उधार लेते हैं तो आज रुपया लगे, एक्चुअल में हमें ज़रूरत किसकी है? डॉलर की। तो भाई बैंक से जाके रुपया उधार लो और उससे डॉलर खरीद लीजिए। तो बैंक, अगर हम बैंक के पास जाएंगे तो पैसा कितना मांगेंगे, तो हम बैंक से कहेंगे देखो बैंक हमें सौ डॉलर लेना है और thirty six one point one zero, तो हमें dollar hundred into thirty six point one zero, तो हमें ज़रूरत है rupees three six one zero की। बैंक दे देगा, पर बैंक आपसे इंटरेस्ट चार्ज करेगा 11.5%, तो 11.5 into six by twelve divided by hundred plus one, तो one point zero five seven five into three six one zero. तो सर जी फिर हमें पेमेंट करना पड़ेगा rupees three eight one seven point five seven ना पेमेंट करना पड़ेगा। एक अल्टरनेटिव ये है यूएस से, इंडिया से ये है। तो सर यूएस अच्छा, यस किधर गया, एक तो three seven four zero, three seven four zero point one zero और दूसरा पेमेंट है three eight one seven, three eight one seven. कहाँ से उधार लेना ज़्यादा अच्छा है? सर यूएस से उधार लेना ज़्यादा अच्छा। इस पॉइंट में तो दिक्कत नहीं बननी चाहिए थी। प्रॉब्लम किस में है? प्रॉब्लम है दूसरा पॉइंट जो हमें डिस्कशन करना है। अब दूसरा पॉइंट अच्छे से समझना कि बोल क्या रहा है।
लिखा also determine what should be the rate of interest, rate of interest after three month, rate of interest अभी का रेट ऑफ हर तीन तीन माह में, सुनो तीन महीने के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग है, छः महीने के लिए अलग है, तो हर तीन तीन माह में बोले रेट ऑफ इंटरेस्ट अभी का नहीं चाहिए, आने वाले तीन महीने बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, क्योंकि हर तीन तीन माह का अलग होगा ना। देखो आज उधार लेता हूँ, बोले तीन महीने के लिए चाहिए क्या, रेट ऑफ इंटरेस्ट ये होगा, अगले तीन महीने फिर बोलेगा और तीन महीने के लिए चाहिए रेट, मतलब तीन तीन माह में रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज हो रहा होगा। तो बोले हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट चाहिए, बोले कब का, बोले आज का नहीं, आज से तीन महीने बाद का। ठीक। To make the company indifference between three month borrowing and six month borrowing in case. ओहो ये एफ आर ए टाइप का है, काश आपको एफ आर ए याद होता तो बिल्कुल मुझे मजा जाएगा, पर नहीं भी याद है सर तो कैसे करेंगे, समझा रहा हूँ। सुनो बेटे, सपोज आप छः महीने के लिए उधार लेते हो, जितना भी पैसा उधार लेते हो, मैं किसकी बात कर लूँ, मैं रुपया की बात कर रहा हूँ, तो सर 11.5% के हिसाब से हमको ब्याज देना पड़ेगा, पर छः महीने का फैक्टर 11.5 into six by twelve divided by 11.5 into six by twelve divided by hundred plus one, तो बोले 1.0575, जो भी फिगर होगा उसमें इतना जोड़ देना तो इतना आ जाएगा, अगर हम छः महीने के लिए उधार लेते हैं तो। ठीक है, बोले अगर हम थ्री मंथ के लिए उधार लेते हैं, ये थ्री मंथ है और ये सिक्स मंथ है, अगर हम थ्री मंथ के लिए उधार लेते हैं तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, बारह परसेंट, बारह का कितना हो जाएगा वन पॉइंट जीरो थ्री। सवाल बस इतना से उन्होंने कहा, इधर से बोरोइंग करोगे चाहे इधर से बोरोइंग करेंगे, दोनों में जो कैश आउटफ्लो है वो एक जैसा होना चाहिए। मतलब सर वो पूछ रहा है rate of interest after three month for three month. हाँ एफ आर ए थ्री याद है, F R A three into six ऐसा कुछ करते थे आप। अच्छा, चाहे आप यहाँ कितना भी पैसा उधार लो, चाहे आप यहाँ, यहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या हो कि इन दोनों का बराबर हो, इक्वल हो। आप एक्स मान के भी कर सकते हो, करना हो तो, पर सीधी सी बात है ये रिवीजन चल रहा है, आपने पहला किया हुआ है कॉन्सेप्ट एफ आर ए वाला, तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, वन पॉइंट ज़ीरो थ्री दिख रहा है, और यहाँ क्या कर दूंगा वन प्लस आर, यहाँ वन प्लस आर ले लिया, इसके बराबर होना चाहिए one point zero five seven five. कुछ लोग ऐसे भी कर सकते हैं, बड़ा, बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला फैक्टर, ऐसा कुछ टाइम पास करते थे ना, वैसे कर लो। माइनस वन इंटू हंड्रेड, पर ये कितने महीने का है, तीन महीने का, तो बारह महीने का कितना, सिंपल।
One point zero five seven five divided by one point zero three minus one into hundred into twelve by three, answer है ten point six seven percent. ये किसका निकाला मैंने? रुपीज़ बोरिंग का। ऐसे ही किसका निकाल लेना? डॉलर बोरिंग्स का। Ten point six seven six eight percent. ऐसे ही किसका निकालोगे? डॉलर बोरिंग। ठीक है जी। क्या क्वेश्चन आसान था? यस। इसमें देखा जाए तो एफआरए का थोड़ा सा पार्ट ही इन्वॉल्व था, पर क्वेश्चन अच्छा था। ये चले अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर एट। और क्वेश्चन नंबर एट एग्जाम में आया हुआ है। हालाँकि इस टाइप का क्वेश्चन पहले 2018 में भी आ चुका है। और कब, कौन से एग्जाम में? नवंबर 2020 न्यू सिलेबस में। और कितने नंबर का क्वेश्चन आया हुआ? आठ नंबर का। जो क्वेश्चन न्यू सिलेबस में आया है, मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूं कि ओल्ड सिलेबस में नहीं आएगा, हंड्रेड परसेंट ओल्ड सिलेबस, और जो ओल्ड में आया वो न्यू में आ सकता है। तो सर जी मैं बस इतना कहना चाहता हूं कि तैयार है ऐसे क्वेश्चंस के लिए। ठीक है, पढ़े जी सर। बोले आईसीएल एक इंडियन एमएनसी है, is executing a plant in Sri Lanka. भाई साहब श्रीलंका में इन्होंने प्लांट लगाना है और इन्होंने रेज कर लिया है 400 बिलियंस। बिलियंस तो भाई पता नहीं कैसे हो, इतना रेज कर चुके हैं, पैसों का अरेंजमेंट कर लिए। बताओ पैसों का अरेंजमेंट it has लिखा है, हाँ सर मतलब पैसों का अरेंजमेंट हो चुका है। Half of the amount will be required after six month. ये लो भाई पैसे पहले आ गए और बोले आधे पैसों 200 बिलियंस की तो हमें ज़रूरत ही नहीं है, वो तो छः महीने बाद है। तो भाई बुलवाए क्यों? अगर बुलवाए तो इन्वेस्ट करो। ICL is looking an opportunity to invest this amount, बोला ना इन्वेस्ट करो। और कितने पीरियड के लिए? बोले सिक्स मंथ के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन कुछ नहीं, this is currency of investment. वाह, दोनों पिछला वाला क्वेश्चन करेंसी ऑफ बोरिंग, कौन सी करेंसी में बोरिंग करें, अभी क्या कौन सी करेंसी में इन्वेस्ट करें। आपके पास रखा क्या है? हमारे पास रुपीज़ रखा हुआ है, 400 बिलियंस चाहिए था, उसमें से अभी हमारे पास रुपीज़ 200 बिलियंस रखा हुआ है। ठीक है, और इसको हमें सिक्स मंथ के लिए इन्वेस्टमेंट करना है। और इन्वेस्टमेंट बताओ भाई, इंडिया में तो करो ही मत बोल रहा। बोले चाहो तो आप जापान में कर लीजिए, चाहो तो यूएस में कर लीजिए। जापान यूएस, जापान में कौन सी करेंसी चलती है? येन। यूएस में कौन सी चलती है? डॉलर।
बोले जापान में आप इन्वेस्टमेंट करोगे, हमारे पास कौन सी करेंसी, रुपया, ठीक। बोले जापान में अगर आप इन्वेस्ट करोगे तो साहब शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर दो बोल रहा, मतलब रिस्क है भाई, क्यों इन्वेस्टमेंट करो शेयर मार्केट में। और बोले यूएस में तो बोले आप ट्रेजरी बिल में इन्वेस्ट करो, रिस्क फ्री। यहाँ रिस्क फ्री में और यहाँ रिस्क है, तो भैया कंपैरिजन कैसे करवा रहे हो आप? हद हो गई यार। जापान में आप इन्वेस्टमेंट करवा रहे हो इंडेक्स फंड में और यूएस में ट्रेजरी बिल में, तो अगर इसका ज़्यादा आप भी गया तो फिर कंपैरिजन कैसे हो? रिस्क है ना यार, हम तो वही तो पढ़ते हैं risk management, foreign exchange risk management, तो फिर यहाँ किस तरह से रिस्क मैनेजमेंट कर रहे हो? अच्छा फॉरवर्ड कवर होगा क्या? हो सकता फॉरवर्ड कवर भी है, पर वही फॉरवर्ड कवर से तो जो ये ना आएगा वो कवर होगा, पर इंडेक्स में लगा रहे तो क्या गारंटी उतना मिलेगा? चलो खैर, बोले डिविडेंड कमा लेंगे, बताओ एस्टिमेटेड है इनको ऐसा है कि हम इंडेक्स में पैसा लगाएंगे तो वहाँ डिविडेंड कमा लेंगे 25 बिलियंस पर येन, येन है ना, ठीक है। और बोले स्टॉक लैंडिंग भी कर लेंगे, हद हो गई यार, स्टॉक लैंडिंग से भी कमाई हो रही है 11.9276 बिलियंस येन। और बोले जो आप इन्वेस्टमेंट करोगे ना, लगाओगे छः महीने के लिए, छः महीने के लिए ना, तो बोले जितना लगाओगे उतना नहीं मिलेगा, तो बोले 2% डाउन हो जाएगा, ऐसी हमारी उम्मीद है, ठीक है भाई। जितना इन्वेस्टमेंट करोगे ना उससे 2% कम ही मिलेगा इन्वेस्टमेंट अमाउंट से, जो शेयर खरीदोगे वो 2% डाउन हो जाएगा, बाकी ये इनकम तो मिलेगी मिलेगी। एक्सचेंज रेट ये दिया हुआ है 1 अप्रैल का और 30 तारीख का एक्सचेंज रेट ये दिया है। आ, अगर यूएस में लगाते तो साहब आपको कुछ नहीं, आपको 5% पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट मिलेगा और एक्सचेंज रेट दिया हुआ है। बताइए क्या करें, क्या करें, यूएस में लगाओ रिस्क पर, चलो रिस्क लेना पसंद है तो ठीक है, पहले 200 मिल बिलियंस है तो और रुपीस किस में, बिलियंस में ही करना होगा, तो देखते हैं येन में लगाना है तो इससे डिवाइड हो जाएगा, मल्टीप्लाई होगा। रेट किसका दिया है, रुपीस का, येन पर रुपीस है ना, और रुपीस है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा 200 इंटू वन पॉइंट फाइव एट, तो येन 316 बिलियंस। और क्या क्या मिलेगा आपको, 25 ये मिल जाएगा, ये लगाया है ना, 25 ये मिलेगा और 11.9276 ये मिलेगा, और जो लगा रहे हो भाई वो 2% कम होकर मिलेगा, माइनस टू परसेंट, तो सर हमको मिलेगा 309.68 plus 11.9276 plus 25, तो सर हमको मिलेगा 346.6076 बिलियंस। डिवाइड किससे कर देना, 1.57 कन्वर्ट कर लिए तो रुपया आ गया, और रुपीस कितना आ गया सर, रुपीस आ गया 220.769 बिलियंस। तो यार कमाया, ऐसा नहीं है, 20.769 कमाया, Seven six nine two. अगर आप कहाँ येन में लगाते हो, अगर आप डॉलर में लगाते हो तो, तो 200 मिलियन है, तो 200 बिलियंस है, उसको कन्वर्ट किया डॉलर में तो 2.80 और उस पर इंटरेस्ट टोटल इतना मिलेगा, और इससे कन्वर्ट किया तो दो सौ बीस पॉइंट सेवन सिक्स नाइन to. सवाल ये है, आप जापान में भी लगाते हो तो भी इतना ही इनकम है, आप यूएस में लगाते हो तो भी इतना ही इनकम है, बोलो क्या करें सर? यूएस में लगाओ, यस, यहाँ तो दोनों इक्वल आ गए तो यूएस में लगाइए। अब इन्होंने बोला यूएस में लगाने की दो वजह है, एक वजह तो मेरी समझ में आई कि रिस्क फ्री में पैसा लगा रहा, बोले दूसरी वजह ये है कि जो येन है ना वो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होता है और डॉलर ना थोड़ा स्टेबल है। तो दो वजह है कि हमें यूएस में ही लगाना चाहिए। पहला, टी बिल में लगा रहा है, रिस्क फ्री है। दूसरा, डॉलर ज़्यादा स्टेबल है इन कंपैरिजन टू येन। दो बातें उन्होंने बताया, पहला डॉलर ज़्यादा स्टेबल है, दूसरा ट्रेजरी बिल रिस्क फ्री है। ये दो पॉइंट उन्होंने यहाँ लिखा, आपको भी ये दो पॉइंट लिखना पड़ेगा। ठीक है जी, ठीक है जी। अच्छा क्वेश्चन था, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, मजा आएगा। हाँ जी, ये रहा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9। और सर क्वेश्चन नंबर जो 9 है, क्या वो एग्ज़ाम में आया हुआ है? यस। और कब आया था ये? नवंबर 2019, ओल्ड सिलेबस में आया था। और ओल्ड सिलेबस में पहला क्वेश्चन जो पाँच पाँच नंबर का क्वेश्चन है ना, वो क्वेश्चन है एक्चुअली। सर 5 नंबर का क्वेश्चन है, हाँ जी, पर क्वेश्चन अच्छा है, पढ़ते हैं क्या लिखा। A German subsidiary of an US based MNC has to mobilize 1 lakh euro. 1 lakh euro का अरेंजमेंट करना है, 1 लाख यूरो का अरेंजमेंट करना है वर्किंग कैपिटल के लिए, और कितने मंथ के लिए? 12 महीने के लिए। और आपके पास 3 ऑप्शन दे रखा है। फर्स्ट ऑप्शन में लिखा है कि आप यूरो चाहिए तो जर्मन बैंक से ही ले लीजिए, तो जर्मन में तो वैसे भी यूरो चलता है, 5% के हिसाब से मिल जाएगा। दूसरा ऑप्शन है कि आप यूएस से उधार लीजिए, यूएस, यूएस पेरेंट बैंक से, यूएस यूएस से चाहिए, ठीक है, वहाँ डॉलर में मिलेगा और वहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट है 4%। तीसरा है कि आप लोन चाहो तो स्विट्जरलैंड से ले सकते हो, स्विस बैंक से, वहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट है 3%। It means अगर मैं हमारे यहाँ की करेंसी में लोन देता हूँ, हमारे यहाँ की करेंसी कौन सी है? जर्मनी, मतलब यूरो, तो बोले 5% लगेगा। लेकिन मैं दूसरी जगह से उधार लेता हूँ, दूसरी करेंसी में उधार लेता हूँ, मैं यूएस डॉलर्स में उधार लेता हूँ या मैं स्विस एसएफ में उधार लेता हूँ स्विट्जरलैंड, तो भाई रेट ऑफ इंटरेस्ट कम तो होगा लेकिन एक रिस्क खड़ा हो जाएगा, और रिस्क कौन सा? करेंसी फ्लक्चुएशन। क्योंकि यार डॉलर में उधार लेके यूरो में कन्वर्ट करना पड़ेगा, और जब चुकाओगे तो यूरो को वापस किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा? डॉलर्स में। वो एक रिस्क है करेंसी फ्लक्चुएशन का, ठीक है। आगे देखते हैं और क्या लिखा। लिखा banks in Germany charge an additional, जो जर्मनी से उधार लोगे बोले additional point two five percent charge करेगा लोन सर्विसिंग के नाम से, प्रोसेसिंग फीस। इट मीन्स देखा जाए तो जर्मन से उधार लेता हूं तो मुझे रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना पड़ेगा? पाँच परसेंट ही है, तो मुझे रेट ऑफ इंटरेस्ट पड़ेगा five point two five percent अगर मैं जर्मनी से उधार लेता हूं तो। यूएस से बोरोइंग करता हूं तो क्या कर, लोन फ्रॉम आउटसाइड जर्मनी, अगर जर्मनी से के आउटसाइड बाहर से दूसरी करेंसी से उधार लेते हो तो आपको विथ होल्डिंग टैक्स लग जाएगा eight percent. With holding tax पता ना, on interest payment withholding tax, हाँ सर पता है, टीडीएस टाइप का होता है, आप ऐसे ही समझ लो, इनकम टैक्स समझ लो भाई, टेंशन खत्म। अभी तो बहुत वो, अ, इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट में है विथ होल्डिंग टैक्स डिटेल में। If the interest rate are given above a market determine examine which loan is the most attractive using interest rate differential. सवाल ये है कि सर जी इस क्वेश्चन में एक भी फिगर नहीं दिया है, ना तो कुछ एक्सचेंज रेट वगैरह दिया है कि एक्सचेंज रेट से, अगर एक्सचेंज रेट दे देता तो यार हम पता लगाते कि यार कहाँ से, एक्सचेंज रेट नहीं दिया। सबसे मुश्किल क्वेश्चन ये है, एक्सचेंज रेट दिया ही नहीं। बस यहाँ का ये बताया कि देखो जर्मन बैंक से उधार लोगे तो पाँच परसेंट इंटरेस्ट और point two five percent processing fees लगेगी। अगर आप यूएस पेरेंट बैंक से यूएस से उधार लेते हो तो रेट ऑफ इंटरेस्ट है आठ परसेंट और इस इंटरेस्ट पे आपको विथ होल्डिंग टैक्स लगेगा एट परसेंट, फोर परसेंट और एट परसेंट, एट फोर परसेंट पर एट परसेंट एक्चुअल में ऐसा होता है इंटरेस्ट पेमेंट पे। आ, इसको समझाना थोड़ा सा मुश्किल है, पर मैं थोड़ा सा, अ, स्लो चल रहा हूँ ताकि ये क्वेश्चन थोड़ा सा, थोड़ा सा हम, हम आपस में मिलके एनालिसिस कर ले सारी चीज़ें। सवाल यहाँ का नहीं है कि जर्मन बैंक से उधार लोगे तो वो तो बात खत्म हो गई, प्रॉब्लम है कि यूएस से उधार लोगे और स्विस बैंक से उधार लोगे। सर क्वेश्चन, अ, कौन से कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट का है? करेंसी ऑफ बोरिंग, कौन सी करेंसी में उधार लिया जाए, यूरो में, डॉलर में या एसएफ में? ठीक है सर। यूएस पेरेंट बैंक, अब सुनना ध्यान से, यूएस मैं यूएस की बात करूंगा तो स्विस बैंक की बात आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगी। मैं यूएस की बात कर रहा हूँ, ध्यान से समझोगे बेटा, मुझे आपका साथ चाहिए। ठीक है सर, साथ है हमारा, गुड। चलो जी समझते हैं।
यूएस, ठीक है, ये है यूएस। और ये क्या है सर? ये है जर्मन, ठीक है। और सर ये है हम, बिल्कुल सही। और सर यूएस की बैंक ये है, ठीक है, जिसको हमको इंटरेस्ट देना है और साथ में विथ होल्डिंग टैक्स भी देना पड़ेगा, टीडीएस काट कर, हाँ जो भी हो, ठीक है सर। अब मान लो टीडीएस भी हमें यूएस की फर्म के लिए काटना है, वहाँ हमें टीडीएस भी देना, बात समझ में आती है। अब सुनना ध्यान से मैं क्या बोलना चाहता हूँ। आ, कितने का लोन है? तो यह यूरो, यूरो एक लाख, हमें यूरो एक लाख की ज़रूरत है, पर यूएस से जो उधार लिया जाएगा वो यूरो उधार नहीं लिया जाएगा, डॉलर लिया जाएगा। मैं मन से बोल रहा हूँ, मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैं मन से बोल रहा हूँ कि डॉलर पर यूरो 1.25 है। मतलब सर मन से बोल रहा हूँ उसको क्योंकि आपको समझाना है। अब ये मत पूछना कि कहाँ से आया ये करके, दिक्कत खड़ी हो जाएगी यार। मान लो एक यूरो 1.25 डॉलर का है, तो हमें यूएस बैंक से जो उधार लेना है वो कितना उधार लेना है? हमें उधार लेना है one lakh dollar one lakh twenty five thousand, ठीक है, one lakh twenty five thousand उधार लेना। हाँ तो कोई दिक्कत? हाँ कि नहीं? नहीं सर। एक लाख पच्चीस हजार डॉलर उधार लेंगे और उसको फिर हम यूरो में कन्वर्ट कर लेंगे और यूरो वन लाख मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ कुछ ऐसा नहीं लिखा है, यहाँ तो शॉर्टकट दे मारा, वो शॉर्टकट ही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। टाइम लगेगा मुझे, आपका टाइम चाहिए, साथ चाहिए बस। सर पाँच नंबर के लिए इतनी मेहनत करवा रहे हो, मेरा कॉन्सेप्ट है, उसके बिना तो हो नहीं सकता। अब भाई हमें क्या देना है? हमें देना है इंटरेस्ट। कितना? डॉलर एक लाख पच्चीस हजार का कितना प्रतिशत? फोर परसेंट इंटरेस्ट देना। बोलो कितना होता है सर? एक लाख पच्चीस हजार इंटू फोर परसेंट, सर ये होता है dollar five thousand, dollar five thousand. पर इसकी जो इनकम हो रही है इस भाई, अब ध्यान से समझना, इसकी जो इनकम हो रही है इसको टैक्स लगेगा, हाँ, लेकिन आपको टीडीएस काटना, विथ होल्डिंग टैक्स टीडीएस। और टीडीएस कितना परसेंट? सर आठ परसेंट बोला है, तो सर पाँच हज़ार का आठ परसेंट ले लेते, पाँच हज़ार into eight percent, sir dollar four hundred.
तो भाई जितना भी आप सुनना ध्यान से, डॉलर फोर हंड्रेड पक्का नहीं है, अभी कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि टोटल इस बंदे को, जिस इस बैंक को जिससे मैंने उधार लिया है, इसको मैंने कितना पेमेंट किया। सर डॉलर फाइव थाउजेंड नहीं बेटे, मेरी नज़रों से देखो कितना पेमेंट हो रहा। टोटल मेरा पेमेंट पाँच हजार हो रहा है कि टोटल पाँच हजार चार सौ हो रहा है डॉलर्स में। सर पाँच हजार ही तो हो रहा है, फाइव थाउजेंड ही हो रहा है पेमेंट, फोर हंड्रेड तो हम किसी और को दे रहे हैं। हाँ दे रहे हैं किसी और को, लेकिन वो एक्चुअल में है किसका? एक्चुअल में इसी का तो है। ये जो पेमेंट है वो मेरा देने का तो बनता ही नहीं है कहीं से कहीं तक, लेकिन मैं दे रहा हूँ। क्यों दे रहा हूँ जरा सोच के बताओ, क्योंकि ये पेमेंट टैक्स इसका है जो कि मैं पे कर रहा हूँ। अगर मेरी नज़रों से देखो तो टोटल मिलाकर मैं इस बंदे को पाँच हज़ार चार सौ दे रहा हूँ। बात समझ में आती है? तो फिर सवाल ये है कि जो आठ परसेंट टी डी एस कट रहा है वो पाँच हज़ार पे क्यों कट रहा है, पाँच हज़ार चार सौ पे कटेगा। मैं क्या कहना चाहता हूँ, काश आपको बात समझ में आती है। समझ में बस इतनी आती है कि आप ये नहीं कह सकते कि पाँच हज़ार का कितना परसेंट, आठ परसेंट, जितना पेमेंट हो रहा है उसका आठ परसेंट। और पेमेंट आप ये नहीं बोल सकते पाँच हज़ार हो रहा है, क्योंकि जो टीडीएस दे रहे हो आप, वो टीडीएस आपका एक्सपेंसेस नहीं है, आप किसके लिए दे रहे हो, इसी के लिए तो दे रहे हो। इट मीन्स मैं ये कहूँगा भाई साहब सुनो सुनो, क्या नाम है आपका? बोले मेरा नाम है यूएस बैंक। हमने कहा यूएस बैंक सुनो, आपका कितना बना भाई? बोले पाँच हज़ार बना मेरा डॉलर। तो पाँच हज़ार आपका इंटरेस्ट है। बोले हाँ, और मेरा टीडीएस, मेरा टैक्स। मैंने कहा आपका टैक्स मैं क्यों पटाऊंगा भाई, आपका टैक्स आप पटाओ। It will बोले फिर करना कैसे? बोले करना ऐसे है, जो पाँच हज़ार, अब ध्यान से सुनना, अगर मैं ऐसे कर लूँ, ग्रॉस ऑफ बोला जाता है, डिवाइडेड बाय कितना परसेंट है, आठ परसेंट, मतलब यहाँ पॉइंट नाइन टू कर लूँ, मान लो ये पॉइंट नाइन टू है पाँच हज़ार, तो पाँच हज़ार divided by point nine two, तो five four three four point seven eight. इसका मतलब समझ रहे हो, इस बंदे को तो मुझे डॉलर फाइव थाउजेंड ही देना है और मुझे टीडीएस के रूप में देना पड़ेगा four thirty four point seven eight. अब सामने वाला कहेगा कि भाई ठीक है, मेरा टैक्स है, मुझे तो इंटरेस्ट चाहिए नेट, कितना इंटरेस्ट चाहिए? मुझे चार परसेंट चाहिए। तो मैंने कहा अब सुनो, अब मुझे टीडीएस का जुगाड़ करना पड़ेगा। ठीक है भाई मैं तैयार हूँ। मैं कह-, कहूँगा यार ऐसा प्रॉब्लम क्या है मालूम है, मुझे सिर्फ पाँच हज़ार पे आठ परसेंट टीडीएस नहीं, मुझे जितना भी पेमेंट हो रहा है आपके लिए हो रहा है उसका आठ परसेंट निकालना पड़ेगा। तो अगर आप इसका एट परसेंट निकालोगे तो यही आएगा।
अच्छा सर फाइव, हाँ भाई कैलकुलेशन है, आठ परसेंट निकालोगे तो ये आएगा। इट मीन्स अब सोच के बताओ मेरे जेब से टोटल मिलाकर इंटरेस्ट के रूप में कितना गया। कोई कहेगा पाँच हज़ार डॉलर गया, गलत। मैं कहूँगा मेरे जेब से टोटल गया five four three four point seven eight. Effective rate of interest निकाल सकते हो क्या? हाँ sir, dollar five four three four point seven eight गया, डॉलर एक लाख पच्चीस हज़ार का लोन था, इंटू हंड्रेड कर देते हैं, five four three four point seven eight divided by एक लाख पच्चीस हज़ार इंटू हंड्रेड, उस हिसाब से सर ये आ गया four point three five percent effective rate of interest. Yes, सारी कहानी यही है भाई, सारी कहानी यही है कि मेरा इफेक्टिव कॉस्ट कितना पड़ा, four point three four percent. मैंने फिगर लेकर बताया। अब मैं आपसे एक बात बोलता हूँ, ये उन्होंने 4.35 परसेंट निकाला कैसे? उन्होंने ऐसा निकाल लिया, बोले सिंपल सी बात है, टोटल हमें देना कितना है 4 परसेंट, ये नेट है 4 परसेंट, उसको ग्रॉस वैल्यू कर लिया one minus zero point zero eight. और सब लोग टैक्स के एक्सपर्ट लोग मेरे सामने बैठे हुए हैं, जो पढ़ रहे वो टैक्स, उनको पता है कि ग्रॉस अप करना क्या होता है। ठीक है सर, तो four divided by point nine two, answer वैसे भी आ जाएगा four point three five percent. ठीक है, तो अगर मैं कहूँ चार परसेंट दिस इज नेट, लेकिन अगर मैं कहता हूँ कि विथ होल्डिंग टैक्स मिलाकर मुझे कितना पड़ा, बोले पड़ा four point three four percent withholding tax. ICAI के प्रेजेंटेशन में कहीं भी कोई भी फिगर नहीं लिया गया है, उन्होंने सीधा four divided by one minus point zero eight कर लिया, ग्रॉस अप कर लिया उसको, ग्रॉस अप। यहाँ तक बात समझ में आ गई? ठीक है सर, तो दिक्कत क्या, 5.25 यहाँ पड़ रहा है और यहाँ कॉस्ट कितना पड़ा, four point four point three four percent अब भी सिर्फ इंटरेस्ट का आया। और मैंने कहा था ना कि और एक चीज़ है वो है करेंसी फ्लक्चुएशन। करेंसी फ्लक्चुएशन को भी तो फोकस करो सर, कैसे करेंसी फ्लक्चुएशन, तो मैं आपसे बताता हूँ। आ मान लो, फिर से मान लो सर, फिर से मान ले, अभी एक euro is equal to one point two five dollar होता है। आज से एक साल बाद अगर यूरो, क्योंकि मुझे सुनो, सु, आराम से सुनना मेरी बात, मुझे यूरो का पेमेंट करना है, यूरो का पेमेंट नहीं, मुझे डॉलर का पेमेंट करना है, और फ्यूचर में अगर यूरो सस्ता हो गया और डॉलर महँगा हो गया तो मुझे महंगे में खरीदना पड़ेगा, और मुझे तो ये भी तो मेरा एक लॉस है। बात समझने की कोशिश करो, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है सर।
अगर आप जर्मन बैंक से लेते हो तो कोई समस्या ही नहीं है करेंसी फ्लक्चुएशन की। करेंसी फ्लक्चुएशन की समस्या है फॉरेन एक्सचेंज रिस्क है। और कहाँ रिस्क है अगर आप यूएस से उधार लेते हो तो। इंटरेस्ट का तो 4.34% समझ में आया, लेकिन करेंसी फ्लक्चुएशन की वजह से भी तो आपका कॉस्ट बढ़ सकता है। मान लो डॉलर महँगा हो गया तो आपको तो महँगे में डॉलर खरीदना पड़ेगा ना, तो एक साल बाद डॉलर क्या हो सकता है ये निकाल सकते हैं। It means मैं आपसे बोल रहा हूँ, क्या फॉरवर्ड रेट निकाल सकते हैं? हाँ सर निकाल सकते हो। फॉरवर्ड रेट का फॉर्मूला आपको पता है क्या? Yes sir, F R divided by S R one plus R A और वन प्लस आर बी, बिल्कुल I R P याद है आपको। एफ आर निकाल लेंगे, एस आर मैंने लेकर चला है 1.25, ऊपर क्योंकि ये डॉलर है तो ऊपर डॉलर का रेट आएगा 1.04 डिवाइडेड बाय 1.05। देख लेते कितना आ रहा है, 1.25 इंटू ये मल्टीप्लाई हो जाएगा 1.04 डिवाइडेड बाय 1.05, तो आंसर आ गया डॉलर 1.2381। ये रेट आ गया डॉलर पर यूरो। It mean it means एक यूरो में, एक यूरो में अभी 1.25 डॉलर आता था, अब 1.23 डॉलर आ गया। क्या ये भी मेरा लॉस है? हाँ भाई, मुझे फ्यूचर में जब डॉलर का रिपेमेंट करूंगा तो मुझे ज़्यादा डॉलर चाहिए था, जबकि डॉलर तो कम हो जाएगा। तो क्या मेरा लॉस है? हाँ। कितने परसेंट इसका लॉस है मुझे निकालना पड़ेगा। क्या यूरो प्रीमियम पर है कि डॉलर प्रीमियम पर है? सर यूरो डिस्काउंट पे, डॉलर प्रीमियम पे है, तो कितना प्रीमियम पे है? तो अब मुझे क्या निकालना है? Premium in dollar, premium in dollar, और प्रीमियम इन डॉलर और रेट किसका दिखा है? यूरो का। और प्रीमियम किस में निकालना है? डॉलर में। तो मैंने आपको बताया था फॉर्मूला उल्टा लगेगा, काश किसी ने आईआरपी किया होगा। S R minus F R divided by F R, ऐसा फॉर्मूला लगेगा, मैंने ऐसा बोला था। फिर से ये क्यों लगाया फॉर, फॉर्मूला वालों है ना, प्रीमियम या डिस्काउंट का। रेट किसका दिया है? रेट दिया है सर यूरो का, और प्रीमियम किस में निकालना है? डॉलर में। अच्छा, तो एस आर कितना है? S R one point two five minus one point two three eight one divided by one point two three eight one into hundred, percentage में निकल जाएगा। 1.25 minus 1.2381 divided by 1.2381 into hundred, तो ये आ गया 0.96%।
और इन दोनों को जोड़ लेंगे और देख लेंगे कितना कॉस्ट पड़ रहा है। सर इसको तो शॉर्टकट से कर दिया, ये पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट, क्या ये भी शॉर्टकट से हो सकता? हाँ, ये मैंने आपको करवाया हूँ आईआरपी में, पर नहीं भी करवाया होगा तो यहाँ देख लीजिए शॉर्टकट कैसे मारा, किसमें प्रीमियम निकालना डॉलर में, तो one point zero four divided by one point zero five minus one कर दिया, तो देख लेते हैं one point zero four, one point zero four divide one point zero five minus one into hundred, नहीं गलत हो गया, वन पॉइंट ज़ीरो फाइव ऊपर आएगा, वन पॉइंट उल्टा करना पड़ेगा ना भाई, अगर मुझे यूरो में ही निकालना होता तो मैं ऐसे कर देता, इसका उल्टा करना पड़ेगा, अपोजिट करना पड़ता है। ठीक है sir, minus one into hundred करोगे तो कितना जाएगा, पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट। ठीक है, it means मैं आपसे बोल रहा हूँ, क्या मुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत है, क्या मुझे एक्सचेंज रेट वगैरह की ज़रूरत है? अब मैं सीधी सीधी बात बोल रहा हूँ, अगर मुझे निकालना है कॉस्ट किसका, इसका, ये फोर, इसका इफेक्टिव कॉस्ट निकालना इसका, तो कैसे निकलेगा? तो बस आपको कोई एक्सचेंज रेट वगैरह की ज़रूरत नहीं है, इसका तो छोड़ दो, यहाँ ध्यान से देखो, four divided by one minus point zero eight, सीधा सीधा ग्रॉसअप कर दिया और उसके बाद प्रीमियम ऑन डॉलर निकालने का शॉर्टकट तरीका, और आंसर कितना आ गया फाइव पॉइंट थ्री वन। अगर आप कहाँ से उधार लेते हो, यूएस से, और अगर आप जर्मनी से उधार लेते हो तो five point two five percent. Same जो यहाँ कर रखा है ना मैंने, यहाँ सेम चीज़ उन्होंने यहाँ कर रखा है स्विस बैंक, और उसका कॉस्ट कितना आ रहा है फाइव पॉइंट टू जीरो। तो कहाँ से उधार लिया जाए सर? स्विस बैंक से उधार लिया जाए, best option. This is the question. पाँच नंबर का क्वेश्चन है, लेकिन हिला दिया है क्वेश्चन, ठीक है। अच्छा सर, मतलब सर मज़ा आ गया बिल्कुल। हाँ जी, काश मुझे इस, होता क्या है यार, यूट्यूब में ना ऐसे होना चाहिए, सिर्फ यही क्वेश्चन डिस्कस करो सर, एक घंटा लग जाए तो लग जाए, तो वाह मुझे भी मज़ा आ जाए, पर अभी इतना टाइम ही नहीं है, तो बहुत सारे क्वेश्चन डिस्कस करना, उसमें से एक ये था, अच्छा क्वेश्चन आया हुआ था, नया क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। यस सर, ये है जी क्वेश्चन नंबर टेन, ये भी शायद, शायद नहीं पक्का एग्जाम का है, जनवरी दो हज़ार इक्कीस में आया है, मतलब इसी साल की बात है, ओल्ड सिलेबस में, और ये भी पाँच नंबर का। सर ओल्ड सिलेबस में ऐसा नहीं लगता कि नए नए क्वेश्चन है, हाँ इसलिए तो मैं यहाँ करवा रहा हूँ, और न्यू सिलेबस वाले सावधान हो जाओ, ये क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं, ठीक है सर, करें डिस्कशन जी। तो चलो पढ़ते हैं। लिखा यूएस इन्वेस्टर, Chose to invest in Sensex for a period of 1 year. कोई यूएस का इन्वेस्टर है भाई साहब और वो सेंसेक्स में पैसा लगाना चाहता है। इट मीन्स वो इंडिया में पैसा लगाना चाहता है, यूएस का, पागल हो गए हो। चलो देखते हैं, और वो भी सेंसेक्स में, दो तरफ से डूबोगे। पहला कैसा डूबोगे, सेंसेक्स कम ज़्यादा होगा वो बर्बाद, और करेंसी फ्लक्चुएशन होगा वो बर्बाद। ठीक है, लगाओ, हमको क्या जा रहा है। The relevant information is given below. कितना डॉलर, बोले डॉलर ट्वेंटी लैक्स का इन्वेस्टमेंट करना है। एक साल पहले ये रेट था, अच्छा इन्होंने इन्वेस्टमेंट कर दिया है, अच्छा तो एक साल पहले ये रेट था और अभी ये रेट है, ठीक है। एक साल पहले का सेंसेक्स ये था, अभी का सेंसेक्स ये है, इन्फ्लेशन का रेट यूएस में ये है और इंडिया में ये है। Compute the nominal rate of return to the investor. एक होता है रियल, एक होता है नॉमिनल। सर रियल और नॉमिनल में क्या है, आपसे एक बात बोल रहा हूँ, आ, हम जो भी कमाते हैं, अगर मैं आप मेरी बात समझना, बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है वैसे आईआरपी में डिस्कस है, पर क्या कहना है, क्या कहना है इस कॉन्सेप्ट, इस कॉन्सेप्ट का ये कहना है कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, rate of interest, suppose India में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है छः परसेंट, यूएस में रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लो कितना होगा पाँच परसेंट यूएस में, और कहीं और रेट ऑफ इंटरेस्ट मान, मान लो, मान लो कहीं और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है सेवन परसेंट। अब सुनना ध्यान से, क्या है इनका ये कहना है, ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है ये सब जगह एक जैसा रहता है। मतलब, मतलब ये है कि ये रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग-अलग जगह का अलग-अलग होता है सिर्फ इन्फ्लेशन की वजह से। इनका ये कहना है मान लो इसमें से इन्फ्लेशन एक परसेंट माइनस कर दिया जाए, या फिर मान लो चार परसेंट माइनस कर दिया जाए, इसमें से इन्फ्लेशन तीन परसेंट माइनस कर दिया जाए और इसमें से इन्फ्लेशन दो परसेंट माइनस कर दिया जाए, तो बोलो यहाँ कितना आएगा तीन परसेंट, यहाँ कितना आएगा तीन percent. This is rate of interest. It means real rate of interest सब जगह एक जैसा, ऐसा कहीं है पढ़ने के लिए, आईआरपी वगैरह में मैंने आपको डिस्कशन किया है। बोले ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है इसमें एक्चुअल इन्फ्लेशन भी जुड़ा होता है। अगर इन्फ्लेशन को हटा दिया जाए तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है this is real rate of interest. बात समझ में आ रही है?
सर इतना बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है समझाने के लिए, यहाँ समझाना थोड़ा सा मुश्किल है। अच्छा, ज़्यादा अच्छा किसको समझ में आएगा, जिनका ओल्ड सिलेबस में है ना, उन्होंने कैपिटल बजटिंग किया होगा और कैपिटल बजटिंग में रियल और नॉमिनल बहुत डिटेल में समझा होगा। खैर यहाँ मैं थोड़ी सी बात आपके सामने रखा हूँ, अभी अभी आगे बात कर रहा हूँ। It means sir हम जो भी कमाते हैं, जो भी कमाते हैं उसमें उस, उस वो क्या कमाते हैं, एक्चुअल में हम रियल भी कमाते हैं और इन्फ्लेशन भी कमाते हैं। It means this is nominal. Nominal का मतलब उसमें इन्फ्लेशन का जो प्रीमियम है वो भी जुड़ा रहता है। It means हम कमा कितना रहा है, यूएस का इन्वेस्टर कमा कितना रहा है, जितना भी कमा रहा है उस वो रिटर्न निकालना है और वो जो रिटर्न निकलेगी उसको बोला जाएगा नॉमिनल रेट ऑफ रिटर्न। उसमें से अगर हम इन्फ्लेशन को हटा देंगे तो जो आएगा this is real rate of return, बस और कुछ नहीं है। तो ठीक है, निकाल सकते हैं कि यूएस के इन्वेस्टर ने कितना कमाया, वो तो हम आसानी से निकाल लेंगे। कितना इन्वेस्टमेंट किया था, डॉलर ट्वेंटी लैक्स एक साल पहले, तो वो उसने रुपया खरीदा होगा, मतलब बैंक ने डॉलर खरीदा होगा forty two point five zero. तो देख लेते हैं, dollar twenty lakh into forty two point five zero, ठीक है, पता नहीं कितना, रुपीज़ एट फिफ्टी लैक्स, ठीक है सर। और उस समय जब खरीदा था सेंसेक्स कितना था, थ्री टू फाइव सिक्स, अभी है थ्री से, तो ये यूनिटरी मेथड से हो सकता। उस समय सेंसेक्स था थ्री टू फाइव सिक्स, अभी है थ्री सेवन सिक्स फाइव, तो अभी का वैल्यू निकाल सकते हैं डिवाइडेड बाय इनटू, तो सर ये आ गया nine eight two eight seven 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 six point कुछ कुछ है। अब इसको वापस डॉलर में कन्वर्ट कर लेते हैं और अब क्या होगा, अब बैंक डॉलर बेचेगा forty three point nine zero divided by forty three point nine, तो सर ये आ गया dollar two two three eight nine zero one, और लगाया कितना था माइनस ट्वेंटी लाख, तो सर कमाई कितने की हो रही, कमाई हो रही two three eight nine zero one कितने पे, डॉलर ट्वेंटी लैक्स पे इंटू हंड्रेड।
11.94%. This is nominal, 11.94%. This is nominal rate of interest. कोई दिक्कत? ये है नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट। इसमें इन्फ्लेशन भी है, इसमें पूरा मिलाकर अगर इसमें से मैं इन्फ्लेशन हटा दूं तो जो आएगा वो क्या आएगा, रियल। ठीक है सर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। पॉइंट नंबर वन क्या हमारा हो चुका है? यस। अब बात किसकी करेंगे? अब बात करेंगे पॉइंट नंबर टू की। Compute the real depreciation और एप्रिसिएशन ऑफ रुपीस। अब ध्यान से समझना मेरी बात को। सर दोनों बिड रेट लिया था कि बिड भी कर सकते, आस्क भी, यहाँ कहीं भी उसने नहीं बताया है। मैं बिड से काम करता हूँ कि एप्रिसिएशन हो रहा है कि डेप्रिसिएशन। पहले, पहले समझ लो, मेरा कॉन्सेप्ट समझ लो। एक साल पहले रेट था 42.50, एक साल बाद रेट है 43.85। हाँ मानते हो? यस। क्या ये जो डॉलर का रेट बढ़ा है किस वजह से? क्या परचेसिंग पावर पैरिटी का इफेक्ट भी हुआ होगा? हुआ होगा। क्या आईआरपी का भी इफेक्ट हुआ होगा? हुआ होगा। इट मीन्स जो डॉलर का रेट बढ़ा है वो इन्फ्लेशन की वजह से भी बढ़ा हो सकता है, साथ में वो rate of interest, real rate of interest की भी वजह से बढ़ा हो सकता है। यस, दोनों की वजह से। यस, पर क्वेश्चन कह रहा है कि नहीं नहीं, इन्फ्लेशन की वजह से बढ़ा है उसको हटाओ, रियल की बात करो। इट मीन्स मैं आपसे बोल रहा हूं, अब ध्यान से समझना मैं क्या बोल रहा हूं। मान लो, मान लो मन से बोल रहा हूं, स्पॉट रेट, मान लो स्पॉट रेट है 45, इसको भूल जाओ, इससे मतलब नहीं है, मैं सिंपल बात है। और मान लो जो फॉरवर्ड रेट आया है वो आया 46, लेकिन अभी इसमें इन्फ्लेशन नहीं जुड़ा है, इन्फ्लेशन नहीं जुड़ा है, मैं बार बार बोल रहा हूँ इन्फ्लेशन नहीं जुड़ा है, ये सिर्फ रियल रेट ऑफ इंटरेस्ट जोड़ेगा। आपने रियल रेट ऑफ इंटरेस्ट को यूज करके फॉरवर्ड रेट निकाला 46, रियल रेट ऑफ इंटरेस्ट। इसके अलावा अब मैं इसमें इन्फ्लेशन भी डाल रहा हूँ, और इन्फ्लेशन डालने के लिए फॉरवर्ड रेट का फॉर्मूला क्या है, ये, ये सब 45 से 46 हुआ, किसकी वजह से? रियल रेट ऑफ इंटरेस्ट की वजह से। अब इसमें इन्फ्लेशन भी मैं डाल रहा हूँ, और इन्फ्लेशन ये रुपीज़ है तो ऊपर रुपीज़ का रेट आएगा 1.09 और नीचे जाएगा 1.05। ऐसा किया हुआ होगा आपने कभी। Inflation, purchasing power parity 46 into one point zero nine divided by one point zero five, तो ये आ गया 47.75।
सर परचेसिंग पावर पैरिटी में हम यहाँ स्पॉट रेट लेते थे, हाँ हंड्रेड परसेंट लेते थे, पर मैं ये कह रहा हूँ स्पॉट रेट से हम फॉरवर्ड में पहुँच चुके हैं, हमने आईआरपी को यूज कर लिया है। अब उसके बाद फॉरवर्ड के बाद और उसमें हमने इन्फ्लेशन को भी डाल दिया, आईआरपी में जो रियल रेट ऑफ इंटरेस्ट है ना उसको यूज किया है और उसके बाद इन्फ्लेशन भी डाल दिया, तो ये आ गया forty seven point seven five. मेरा क्वेश्चन क्या है, क्या डॉलर एप्रिशिएट हो रहा है? हाँ। क्या ये रियल एप्रिसिएशन है कि नॉमिनल है? नॉमिनल एप्रिसिएशन है। इसमें से इन्फ्लेशन हटाइए और मुझे रियल वाला रेट बता दीजिए तो मैं फटाफट से, और इन्फ्लेशन कैसे हटेगा सर? जैसा किया उसका उल्टा कर लो, मतलब क्या सर, इंटू कर दो वन पॉइंट जीरो फाइव से और डिवाइड कर दीजिए वन पॉइंट जीरो नाइन से, तो ऑटोमेटिक आ जाएगा। और रेट कौन सा आ जाएगा, फोर्टी सिक्स आ जाएगा। और फिर हम बता देंगे कि रियल एप्रिसिएशन हो रहा है कि डेप्रिसिएशन। यहाँ देखो अच्छे से रेट कौन सा, मैं इसी बिट की बात कर रहा हूँ, forty three point eight five, और इसमें से मुझे क्या हटाना, मुझे इन्फ्लेशन वो हटाना, इन्फ्लेशन forty three point eight five। रुपये का रेट ऊपर होना चाहिए पर नीचे आएगा क्योंकि इन्फ्लेशन मैं हटाने की कोशिश कर रहा हूँ, divided by into one point zero five, forty three point eight five into one point zero five divided by one point zero nine, तो सर ये आ गया forty two point two four ये है। और एक्चुअल में था फोर्टी टू पॉइंट फाइव और forty two point two four तो डेप्रिशिएट हो रहा है आ, एक साल पहले और ये अभी का है, तो forty two point two four minus forty two point five zero in rupees बोला है, ऑफ रुपीज़ बोला है, तो फॉर्मूला उल्टा लगना चाहिए वैसे तो, पर इन्होंने क्या कर रखा है मुझे पता नहीं है। ये ये फोर्टी टू पॉइंट टू फोर निकाला, forty two point five divided by forty two point five मतलब कब का रेट है, पहले का कि अभी का? पहले का। It means formula इन्होंने ऐसा निकाला, spot rate minus forward rate और डिवाइडेड बाय क्या होगा, forward rate, divided by forward rate मतलब forty two point two four नीचे होना चाहिए। इन्होंने forty two point five zero ही ले रखा है। It means वैसे अगर मैं प्रीमियम या डिस्काउंट की बात करूँ इन रुपीज़ में तो फॉर्मूला उल्टा हो जाता है, पर खैर रियल एप्रिसिएशन इन रुपीज़ निकाला पॉइंट सिक्स वन परसेंट। ठीक है, बात समझ में आ रही है। बस कॉन्सेप्ट क्या था, कॉन्सेप्ट का एप्रिसिएशन हो रहा है, डेप्रिसिएशन शब्द क्या लिखे थे, शब्द लिखे थे रियल, इसलिए थोड़ी सी बात मैंने डिस्कस किया। उसमें से पहले नॉमिनल को हटा दिया तो ये आ गया forty two point two four, ये आज का है, और forty two point five zero ये एक साल पहले का था।
तो इन्होंने सिंपल सा फॉर्मूला लगाया है। अब वैसे तो हमारा formula F R minus S R divided by S R, this is premium in dollar निकलता, पर ठीक है उन्होंने उसको इग्नोर कर दिया। बस मैं जो आपको समझाना चाहता था वो आपके समझ में आ गया, तो फिर बात क्लियर हो गई। ठीक है। What should be the exchange rate if relevant purchasing power, purchasing power parity के हिसाब से। वैसे सर बिट का ही क्यों निकाला, आस्क का भी निकालना चाहिए था ना, एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन निकालना चाहिए था। पता नहीं आईसीएआई ने, पॉइंट नंबर टू की बात कर रहा हूँ कि आईसीएआई ने क्यों नहीं निकाला है। ठीक ठीक है सर। तीसरा, परचेसिंग पावर पैरिटी वो हमको आता, उसके हिसाब से आपको फॉरवर्ड रेट निकालना है, तो ये निकल गया, कोई दिक्कत होना नहीं है। 42.50 और 42.60 लिया है। 42.50 कहाँ है ये, 42.50, 40 बिड और आस्क दोनों का निकालिए। एक साल पहले का रेट है। वो क्या बोल रहा है, what would be the exchange rate if relevant पर एक्सचेंज रेट पूछा है, एक साल मतलब अभी का, एक साल पहले का दिया और अभी का पूछा है, तो वो निकाल लिया हमने। परचेसिंग पावर पैरिटी आपको आता है, मुझे ज़्यादा डिस्कशन नहीं करना पड़ेगा। What will be the real return to an Indian investor in Sensex? Sensex का रियल रिटर्न निकालना। तो सबसे पहले सेंसेक्स बढ़ रहा है तो कितने परसेंटेज से बढ़ रहा है वो निकाल लीजिए, और उसमें से इन्फ्लेशन हटा दो तो रियल रिटर्न निकल जाएगा। चेक कर लेते हैं सेंसेक्स कितने से बढ़ रहा है, 15.63%, और उसमें से इंडिया का इन्फ्लेशन हटा देंगे, मतलब हटाने का मतलब डिवाइड होता है, मैं आपको डिस्कस कर चुका हूँ। हटा दिया तो ये आ गया real rate of return. That's it. Question अच्छा है, रियल नॉमिनल के विषय में बहुत ज़्यादा चर्चा की गई है। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ जी दोस्तों, लास्ट क्वेश्चन फॉरेक्स का क्वेश्चन नंबर कौन सा, 11 एग्जाम में आया है जनवरी 2021। कौन सा सिलेबस है जी, ओल्ड। और साहब जी ये क्वेश्चन 8 नंबर का है, इसी साल आया हुआ है, और जो ओल्ड सिलेबस है उसमें न्यू क्वेश्चंस आने की उम्मीद थोड़ी सी ज़्यादा रहती है। एक बार पढ़ ले क्या बोल रहा है। लगा interest rates for 3 month in US and Canada are as follows. 3 month का रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा है, बोरो ये लेंडिंग होगा, इन्वेस्टमेंट यूएस में अगर बोरो करो तो 4%, पर इन्वेस्टमेंट करो तो 2.5% इंटरेस्ट मिलेगा। कनाडा में से अगर बोरो करो कैनेडियन तो देना पड़ेगा 4.5%, पर अगर वहाँ इन्वेस्टमेंट करोगे तो 3.5%।
स्पॉट रेट दे रखा है कैनेडियन डॉलर पर यूएस डॉलर और थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट भी दिया हुआ है। Advise the currency in which borrowing and lending for three month need to be done for the US company, take three month is equal to इतना। सर ये क्वेश्चन है क्या बेसिकली? क्वेश्चन कुछ नहीं है, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। एक पढ़ते थे हम करेंसी ऑफ बोरोइंग्स कि कौन सी करेंसी में बोरो करें, एक पढ़ते थे करेंसी ऑफ इन्वेस्टमेंट कि कौन सी करेंसी में इन्वेस्टमेंट करें। और यहाँ क्या है, यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ दोनों ही कॉन्सेप्ट इसी क्वेश्चन में कवर है। इसमें पहले तो आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा, और सुनो बात किसकी है, फॉर यूएस कंपनी। पूरा किसके एंगल से बात करेंगे, यूएस कंपनी। किस यूएस की कंपनी, यूएस में क्या चलता है, डॉलर। तो आपको सबसे पहले ये डिसाइड करना पड़ेगा हमें डॉलर में बोरोइंग करना है कि कनाडा से बोरो करना है। दूसरा इन्वेस्टमेंट, हमें डॉलर में इन्वेस्टमेंट करना कि कैनेडियन डॉलर में इन्वेस्टमेंट करना, दैट्स इट। तो पहले बात किसकी कर लेते हैं सर, पहले बात करते हैं बोरोइंग। बोरोइंग और बोरोइंग करना है तो सबसे पहले सर डॉलर में बोरो करेंगे तो हमारा कितना डॉलर, मन से ले बोल रहा हूँ एक हज़ार डॉलर, आप एक लाख भी ले लीजिए। और इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा, चार परसेंट पर तीन महीने का निकाल लो, चार into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero one into thousand, तो डॉलर वन ज़ीरो वन ज़ीरो। दूसरा डॉलर की अपेक्षा आप कैनेडियन डॉलर में बोरो, यहाँ इंपॉर्टेंट है, हम बोरो करेंगे कैनेडियन डॉलर, हमें डॉलर चाहिए, सीधी सी बात है, कैनेडियन डॉलर में बोरो करना है। तो हम क्या करेंगे, एक हज़ार डॉलर इज इक्वल टू कितना कैनेडियन डॉलर। तो सर कैसे करें, सबसे पहले हम ये कहेंगे कि हम कैनेडियन डॉलर लेकर आएंगे और उससे बैंक डॉलर खरीदेंगे, बैंक डॉलर बेचेगा वन पॉइंट, और कितना डॉलर बेचेगा, सीधी बात है, हम कनाडा जाएंगे, वहाँ से कैनेडियन डॉलर उठाकर लाएंगे और बैंक को देगा और बदले में एक हज़ार डॉलर आ जाएगा, तभी तो आप कंपैरिजन कर पाओगे। तो हम बैंक जो डॉलर बेचेगा, बैंक हमको डॉलर बेच ही रहा है, एक हज़ार डॉलर, वो कितने के हिसाब से बेचेगा, हमें वन टू फोर, मतलब इसके लिए हमें one point two four zero into एक हज़ार, तो हमें कैनेडियन डॉलर बारह सौ चालीस की ज़रूरत पड़ेगी। वो वही बोरो करेंगे और उसके बदले में हम एक हज़ार डॉलर रख लेंगे, बात समझ में। और जो बारह सौ चालीस कैनेडियन डॉलर है वहाँ four point four five percent पे उधार मिलेगा, उसका तीन महीने का देख लो, one point zero one one two five into बारह सौ चालीस, तो ये आ गया Canadian dollar one two five three point nine five. इतना इंटरेस्ट सहित देना पड़ेगा हमें, तो हमें कैनेडियन डॉलर खरीदना पड़ेगा, मतलब बैंक डॉलर खरीदेगा। डिवाइड किससे होगा, one point two five five, bank dollar खरीदेगा और बदले में आपको कैनेडियन डॉलर देगा, तो one two five three point nine five divided by one point two five five, तो फाइनल आंसर आ जाएगा dollar nine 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 point one six. सवाल है कि कहाँ से उधार ले, तो भाई कनाडा से उधार ले लो, वही उसने किया होगा nine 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 point one six और यहाँ dollar one zero one zero, dollar one zero one zero nine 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 point one six. समस्या किस में होगी? समस्या थोड़ा सा आपको बिड आस्क में दिक्कत हो सकती है, पर बिड आस्क का अगर आपका बेसिक कॉन्सेप्ट अच्छा है तो बिड और आस्क में दिक्कत ही नहीं होनी। अब यार इन्वेस्टमेंट कहाँ करें, तो यूएस में इन्वेस्टमेंट करो, बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। इन्वेस्टमेंट कहाँ करें? अगर हम यूएस में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इन्वेस्टमेंट यूएस में तो कितना डॉलर, डॉलर थाउजेंड। यूएस में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, 2.5, तो तीन महीने का देख लीजिए, 2.5 point five into three by twelve divided में हंड्रेड प्लस वन, तो one point double zero six two five into thousand, तो हमें मिलेगा one double zero six point two five. यह इन्वेस्टमेंट हो जाए कैनेडियन डॉलर में। अब समस्या है, कैनेडियन डॉलर में इन्वेस्टमेंट करना है तो सबसे पहले हमको कैनेडियन डॉलर खरीदना पड़ेगा, बैंक कैनेडियन डॉलर बेचेगा और यूएस डॉलर खरीदेगा, मतलब 1.235। हमें <clears throat> एक हज़ार डॉलर देना है और बदले में हमें मिलेगा 1.235, 1.235 इंटू थाउजेंड, तो हमें इतना मिल गया कैनेडियन डॉलर और इसको हमने इन्वेस्टमेंट कर दिया साढ़े तीन परसेंट पे, तो three point five into three by twelve divided by hundred plus one, तो one point double zero eight seven five into one two three five, तो हमें मिला Canadian dollar one two four five point eight zero six ले लेते हैं। अब जो कैनेडियन डॉलर हम लेके आएंगे तो उसके बदले में बैंक डॉलर बेचेगा 1.260।
तो फाइनली आ जाएगा कैनेडियन डॉलर 988.73। कहाँ इन्वेस्टमेंट करने में फ़ायदा है? डॉलर्स में। ठीक है, तो बस और कुछ नहीं था, ये किया है और ये आ गया 988.74, उतना ही आया था कि 988.73। तो ये क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन अच्छा है कि कहाँ से हम बोरोइंग करेंगे, कहाँ से इन्वेस्टमेंट करेंगे, उसके बाद आप डिसीजन लिख दीजिएगा। ठीक है, कुछ क्वेश्चंस नए थे और पर ऐसा नहीं था कि फॉरेक्स में ऐसा कोई क्वेश्चन है जो आपसे नहीं बनता। हाँ, वो रियल और नॉमिनल वाला एक क्वेश्चन था, वो अच्छा था। ठीक है, अगले चैप्टर में मिलते हैं, अगले चैप्टर में कुछ और बात होगी। Thank you so much, bye bye.